पेरे पास दो आप्शन्स है, पहला उसे यहां बुला, तुझे छोड़ दूँगा, वरना तुम दोनों को एक साथ यहीं मारूँगा, और भी कोई डायलोग बागी है, जब वो आएगा, तुम आप्शन नहीं है, आक्शन हो मेरे देश में तुम लोगों ने मुझसे सत्रा ब्लास करवाए, तो क्या, एक बार मैं तुम्हारे मुल्क में नहीं कर सकता? कोई तो होगा? वो किसी भी फिल गुड फिल्म से पहले आने वाले स्मोकिंग अड की तरह से, कंटेंट सही होता है, लेकिन विजुल्स बहुर्ट दिस्ताने हैं थार नहीं कर सकत्ता थी ब mudढिते हैं कर दो होता है झाल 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 तुम कुछ नहीं हो बस एक ओडिनरी लड़की हो और कुछ नहीं झाल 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 टाइगर्स आप की बागी 3 की कहानी रौनी और उसके भाई बिक्रम यानी की रितेश देश मुक्की है। लेकिन वो बिक्रम का रक्षक है। बिक्रम को खरोज भी आये तो रौनी सामने वाले के खून की नदिया बहा देता है। अब मेकर्स ने बागी 4 की कहानी लिखना शूरू कर दिया है। क्योंकि बागी 4 की सूटिंग हेरो पंथी 2 के साथ होगी। टाइगर साब चाहते हैं कि हीरो पंथी 2 के बाद बागी 4 रिलीज की जाए। इसलिए बागी 4 का काम बहुत तेजी से सुरू कर दिया गया है। जैसे कि आजकल छुटिया चल रही हैं तो फिल्म मेकर्स स्क्रिप्ट पर बहुत ज़्यादा खास ध्यान दे रहे हैं। टाइगर को चीता का आपसन मिलता है तो वो बिना समय गवाएं रितिक रोसन का नाम लेते हैं। गौर तलब है कि टाइगर और रितिक की केमिस्टी ने 2019 में वार जैसी ब्लॉक बास्टर दी है। टाइगर स्राप रितिक रोसन के बहुत बड़े फ्रैन है। टाइगर ने बताया था कि रितिक रोसन के साथ डांस करने के लिए वो रात भर पहले प्रैक्टिस करते थे। जब रितिक को टाइगर की दिवानगी के बारे में बताया गया तो उनका कहना था कि ये अच्छा है कि जो मैंने उसके साथ कुछ सालों पहले किया वो अब मेरे साथ हो रहा ह अब टाइगर मुझे इंस्पायर करता है और मैं उसका फैन हूँ अब टाइगर स्राफ ने क्यों कहा कि हाथ में भारी बंदूख ना होती तो हवा में उड़ जाते ही क्या लॉक्डाउन में दिसा पाटनी संग रहे हैं टाइगर स्राफ बागी फोर बनाने के पीछे कारण क्या है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलेगराद के फिल्मी गल टाइगर ने एक वीडियो पोस्ट किया है इसमें वो कारगो पैंट्स पहने नजर आ रहे हैं तेज हवाये चल रहे हैं और वो दोनों हाथ में बंदूख लिए खड़े हैं उन्होंनों वीडियो के साथ कैप्शन दिया है माइनस सेबन डिगरी सेल्सियस मेरी हड्डिया ग पहने जिंदगी का एक और दिन बागी 3 के सेट्स पर टाइगर साब की बागी 3 की कहानी रौनी और उसके भाई बिक्रम यानी की रितेश देश मुक्की है रौनी बेसक उम्र में छोटा है लेकिन वो बिक्रम का रक्षक है बिक्रम को खरोज भी आये तो रौनी सामने वाले बागी 4 रिलीज की जाए इसी लिए बागी 4 का काम बहुत तेजी से सुरू कर दिया गया है जैसे कि आजकल छुटिया चल रही है तो फिल्म मेकर्स स्क्रिप्ट पर बहुत ज़्यादा खास ध्यान दे रहे हैं टाइगर साब ने हाल ही में बॉलिवुड हंगामा को एक मज रितिक रोशन का नाम लेते हैं गौर तलब है कि टाइगर और रितिक की केमिस्टी ने 2019 में वार जैसी ब्लॉक बास्टर दी है टाइगर स्राप रितिक रोशन के बहुत बड़े फैन हैं टाइगर ने बताया था कि रितिक रोशन के साथ डांस करने के लिए वो रात भर पह का फैन बागी 3 ने पहले दिन 17 करोण 50 लाग रुपे का बिजनिस किया था और दूसरे दिन 16 करोण 3 लाग रुपे का बिजनिस किया था तीसरे दिन 20 करोण 30 लाग रुपे का बिजनिस किया था चौथे दिन 9 करोण रुपे और पांचवे दिन 14 करोण रुपे छठे दिन 8 क करोण 40 लाग रुपए का बिनिस किया था और आठवे दिन 4 करोण पर शिवट कर रहे गई नौए दिन करीब 2 करोण रूपए और दसवे दिन 1.5 करोण रूपए का कलेक्शन किया था और बागी 4 का कितना आप बेसर्बी से इंतजार कर रहे हैं बागी 4 का टीजर कब आ रहा है क्या बागी 3 फिर से रिलीज की जाएगी और बागी 4 को लेकर टाइगर शौफ ने क्या स्टेटमेंट दी नमस्कार दोस्तों मैं गरिमात उमर आपका दिल से स्वाधत है हमारे चैनल वालिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में अब भले ही बागी 3 को जादा पसद नहीं किया गया लेकिन ये बात तैथी की फिल्म 125 से 1500 करोड के बीच का बिजनिस जरूर कर लेगी लेकिन रास्ते में आ गया ये COVID-19 यानी कोडोना वाइरस और सिनेमा घरों में लग गए ताले इस वज़े से बागी 3 की यात्रा असमय ही समाप्त हो गई वैसे बागी सिरीज को पसंद करने वालों ने दिल खोल कर फिल्म का स्वागत किया और अकेले टाइगर श्रॉफ को एक देश के खिलाफ लड़ते देखना उनके लिए काफी रोमांच कारी अनुभव रहा लेकिन टाइगर भी दुखी है कि उनकी फिल्म को अचानक सिनेमा घरों से उतादना पड़ा प्रेशनसको के मैसेजज भी उने मिल रहे हैं जो बागी 3 नहीं देख पाए हैं फिल्म के निर्माता भी असमंजस में हैं कि फिल्म को फिर से सिनेमा घर में लगाया जाए या OTT प्लैटफॉर्म पर रिलीस किया जाए ये बात तै नहीं है कि कब सिनेमा घर खुलेंगे खुलेंगे तो दर्शक सिनेमा घर में जाएंगे या नहीं इसलिए इस बात की संभावना जादा है कि फिल्म जल्द ही OTT प्लेटफोर्म पर देखने को मिलेगी क्योंकि एक इंटरव्यू में टाइगर ने बताया था कि फिलहाल वो इस चीज में व्यस्त है कि बागी 3 उन लोगों तक पहुंचे जो उसे देखना चाहते हैं साथ ही टाइगर श्रॉफ ने ये भी संकेत दे दिया है कि बागी 4 की अराउंस्मेंट जल्द ही की जाएगी और ये फिल्म जरूर बनेगी अपने छोटे से करियर में टाइगर ने एक सफल फ्रेंचाइज का हिस्सा बनकर सभी को चौका दिया टाइगर ने एक्शन स्टार के रूप में अपनी इमेज बनाई है और देश के भीतरी इलाकों तक उनकी पेट है वहीं बागी 4 के टीजर की बात करें तो इस लॉकडाउन के बाद जिस तरह से टाइगर श्रॉफ ने बाते कहीं है बागी 4 को लेकर तो उमीद है कि इसका फर्स्ट पोस्टर रिलीस कर दिया जाएगा लेकिन इस पार दर्शकों की एक्साइपमेंट रहेगी कि फिल्म की कहानी और टाइगर का लुक कैसा होगा क्योंकि जैसा कि हमें सेरीज में देखते आए हैं फर्स्ट फिल्म में वो अपनी गल्फरेंड को बचाने जाता है सेकंड फिल्म में वो अपनी बेटी को बचाता है थर्ड फिल्म में वो अपने भाई को बचाता है तो अब फॉर्थ फिल्म में क्या इस लॉकडाउन की व अब एक और भी बात है कि इस सीरीज की तीनों फिल्म में साउथ फिल्मों की रीमेक रही है तो ऐसे में क्या फोर्थ फिल्म भी इस सीरीज की साउथ की रीमेक ही होगी या फिर नई स्टोरी को इजाद किया जाएगा आपको क्या लगता है नीचे कवेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेर जरूर कीजेगा और देखते रहिए हमारा चैनल बॉलिगराद स्टूडियोज हीरो पंथी 2 के साथ बागी 4 की स्टूटिंग क्यों करना चाहते हैं टाइगर स्राफ बागी 4 बनाने के पीछे कारण क्या है टाइगर स्राफ ने बॉलिगुड का सेर किसे कहा और चीता किसको मानते हैं अजे देवगन को टकर देने के लिए बॉलेवुड में कौन पैदा हो गया है। मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलेगराद के फिल्मी गलियारे में। बागी थ्री ने 15 दिनों में करीब 100 करोण रुपे का बिजनिस कर लिया है। लेकिन सरकार के आदेश पर कई सिनेमा घर बंद कर दिये गㅁए हैं, जिससे बागी थ्री की कमाई पर काफी अशर पड़ा है। बागी थ्री ने पहले दिन 17 करोण 50 लाक रुपे का बिजनिस किया था। और दूसरे दिन 16 करोण 3 लाग रुपे का बिजनेस किया था, तीसरे दिन 20 करोण 30 लाग रुपे का बिजनेस किया था, चौथे दिन 9 करोण रुपे, और पांचवे दिन 14 करोण रुपे, छठे दिन 8 करोण रुपे, साथवे दिन 5 करोण 40 लाग रुपे का बिजनेस किया था और आठवे दिन 4 करोण पर सिवट कर रह गई 9 दिन करीब 2 करोण रूपए और 10 दिन 1.5 करोण रूपए का कलेक्शन किया भी टाइगर साब की बागी 3 की कहानी रौनी और उसके भाई बिक्रम यानी की रितेश देश मुक्की रौनी बेसक उम्र में छोटा है लेकिनो बिक्रम का रक्षक है बिक्रम को खरोण भी आये तो रौनी सामने वाले के खून की नदिया बहा देता है अब मेकर्स ने बागी 4 की कहानी लिखना सुरू कर दिया है क्योंकि बागी 4 की सूटिंग हीरो पंथी 2 के साथ होगी टाइगर साब चाहते हैं कि हीरो पंथी 2 के बाद बागी 4 रिलीज की जाए इसलिए बागी 4 का काम बहुत तेजी से सुरू कर दिया गया है जैसे कि आजकल छुटिया चल रही हैं तो फिल्म मेकर्स स्क्रिप्ट पर बहुत ज़्यादा खास ध्यान दे रहे हैं टाइगर साब ने हाल ही में बॉलिवुड हंगामा को एक स्मझेदार इंटर्व्यू दिया है जिसकी एक क्लिप सोचल मीडिया पर काफी वारल हो रही है इस क्लिप में टाइगर बता रहे हैं कि बॉलिवुड का श्रीर सलमान खान है लेकिन जब टाइगर को चीता का आपसन मिलता है तो वो बिना समय गवाएं रितिक रोसन का नाम लेते हैं गवर तलब है कि टाइगर और रितिक की केमिस्टी ने 2019 में वार जैसी ब्लॉक बास्टर दी है टाइगर स्राप रितिक रोसन के बहुत बड़े फैन है टाइगर ने बताया था कि रितिक रोसन के साथ डांस करने के लिए वो रात भर पहले प्रैक्टिस करते थे जब रिति पूड में नए जरेशन का हर स्टार पुरानी जरेशन के किसी ना किसी स्टार की छाप जरूर है यकीन नहीं आता तो आपको मैं बताये देता हूं सलमान खान तो खुद ही मान चुके हैं कि बरुणधौन को देखकर उन्हें अपना बीता वक्त याद आता है और बस कारियन की फिल्मों का भी एक ही फंडा है केवाल इंटर्टेन्मेंट बिना दिमाग लगाए कुछ समय पहरे तक कहा जा रहा था कि अजे देवगन की जगा बॉलिवुड में कोई नहीं ले सकता है लेकिन राजकुमार राओ का नाम आ रहा है लेकिन राजकुमार राओ को क्योंकि वो अजे देवगन की तार रोमान से लेकर इंटेंस अभने और देशभक्ती तक सब ट्राई कर चुके उन्हें भी अपना नेशनल अवार्ड मिल चुका है आमिर खान की कुरसी पर बैठेक ले तयार हैं रड़बीर कपूर बिलकुल आमिर खान की तरह सोचिए दो उनों को परदे पर एक साथ देखना कितना दिल्चस्प होगा इसमें बॉलिवुड के दूसरे परफेक्ट इस्टार बन चुके हैं आयुश्मान खुराना वहीं आमिर खान की तरह आयुश्मान हर फिल्म के साथ समाज की एक समस्या पर बात जरूर कर रहें टाइगर और र पहनाता और लगन से जो रणवीर सिंग ने कर दिया उसके लिए हिम्मत चाहिए और बेफिकरे के बाद सब को यकीन है कि वो आधिकारिक तोर पर शारुक खान का परफेक्ट रेप्लेस्मेंट हो सकते हैं अक्षे कुमार से बहतर या उनकी टककर के स्टंट अगर कोई कर सक आता है तो वो टाइगर स्राफ है इतना ही नहीं टाइगर अक्षे जितने ही अक्षे जितने ही फिट है लेकिन अगर टाइगर स्राफ अक्षे कुमार और रितिक रोसन का परफेक्ट कंबिनेशन है तो रणवीर सिंग शारुक खान और अक्षे कुमार का परफेक्ट कंबि टाइगर स्राफ ने बॉलिवुड का सेर किसे कहा और चीता किसको मानते हैं। अजे देवगन को टकर देने के लिए बॉलिवुड में कौन पैदा हो गया है। मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलिगराद के फिल्मी गलियारे में। बागी थ्री ने फंदरा दिनों में करेब 100 क्रोण रुपे का बिजनिस कर लिया है। लेकिन सरकार के आदेश पर कई सिनिमा घर बंद कर दिये गहे हैं। जिससे बागी थ्री की कमाई पर काफी असर पड़ा है। बागी 3 ने पहले दिन 17 करोण 50 लाग रूपे का बिजनिस किया था और दूसरे दिन 16 करोण 3 लाग रूपे का बिजनिस किया था तीसरे दिन 20 करोण 30 लाग रूपे का बिजनिस किया था चौथे दिन 9 करोण रूपे और पांचवे दिन 14 करोण रूपे छटे दिन 8 करोण रू करन रूपए और दसवे दिन डेड़ करन रूपए का कलेक्शन किया भी टाइगर साब की बागी 3 की कहानी रॉनी और उसके भाई बिक्रम यानी की रितेश देश मुक्ती है रॉनी बेसक उम्र में छोटा है लेकिन वो बिक्रम का रक्षक है बिक्रम को खरोज भी आये तो खून की नदिया बहा देता है अब मेकर्स ने बागी 4 की कहानी लिखना शुरू कर दिया है क्योंकि बागी 4 की सूटिंग हीरो पंथी 2 के साथ होगी टाइगर साब चाहते हैं कि हीरो पंथी 2 के बाद बागी 4 रिलीज की जाए इसलिए बागी 4 का का काम बहुत तेजी से श इसकी एक क्लिप सोचल मीडिया पर काफी वारल हो रही है इस क्लिप में टाइगर बता रहे हैं कि बॉलिवुड का शेर सलमान खान है लेकिन जब टाइगर को चीता का आपसन मिलता है तो वो बिना समय गवाए रितिक रोसन का नाम लेते हैं गौर तलब है कि टाइगर और इस ने वार जैसी बल्लॉग बाष्टर दी है। टाइगर स्राप रितिक रोसन के बहुत बड़े फैन है। टाइगर ने बताया था कि रितिक रोसन के साथ डान स करने के लिए वो रात भर पहले प्रैक्टिस करते थे। जब रितिक को टाइगर की दीवानगी के बारे में बताया गया, तो उनका कहना था कि ये अच्छा है, कि जो मैंने उसके साथ कुछ सालों पहले किया, वो अब मेरे साथ हो रहा है, अब टाइगर मुझे इंस्पायर करता है, और मैं उसका फैन, बॉलिवुड में नए जरेशन का हर स्टार, पुरानी जरेशन के किसी ना किसी स् की बरुणधोन को देख कर उन्हें अपना बीता वक्त याद आता है, और बस बरुणधोन के फैन्स भी मानेंगे कि सलमान खान को वो कितना फॉलो करते हैं, लेकिन सलमान खान की बिरासत के लिए अब बरुणधोन को टक्कर मिक रही है कार्तिक आरियन से, इस समय कार्तिक आरियन की फिल्मों का भी एक ही फंडा है, केवल इंटर्टेन्मेंट बिना दिमाग लगाए, कुछ समय पहले तक कहा जा रहा था कि अजे देवगन की जगा बॉले गुड में कोई नहीं ले सकता है, लेकिन राजकुमार राओ का नाम आ रहा है, लेकिन राजकुमार राओ तयार हैं रडबीर कपूर, बिलकुल आमिर खान की तरह, सोचिए दोनों को परदे पर एक साथ देखना कितना दिल्चस्प होगा, इस समय बॉलिवुड के दूसरे परफेक्ट इस्टार बन चुके हैं, आयुश्मान खुराना, वहीं आमिर खान की तरह आयुश्मान, हर फ को रिप्लेस कर सके, किसी ने सोचा नहीं था, लेकिन मेहनता और लगन से, जो रणवीर सिंग ने कर दिया, उसके लिए हिम्मत चाहिए, और बेफिकरे के बाद, सब को यकीन है कि वो आधिकारिक तोर पर शारुक खान का परफेक्ट रिप्लेसमेंट हो सकते हैं, अक्षे क अक्षे कुमार और रितिक रोसन का परफेक्ट कमबीनेशन है, तो रणवीर सिंग शारुक खान और अक्षे कुमार का परफेक्ट कमबीनेशन है, बागी थी मूवी की फुल डिटेल क्या है, अमिताव बचन के कारण टाइगर श्रॉफ को जमीन पर क्यों सोना पड़ा, ज साजिट नाडियाइड वाला ग्रेंटसन इंटर्टेन्मेंट के तहत निर्मित और फॉक्स स्टाल स्टूडियो द्वारा वित्रित, ये बागी 2016 और बागी 2 2018 का आध्यात्मिक सीक्वल है, बागी 3 में टाइगर श्रॉफ, रितेश देशमुक और श्रद्धा कपूर है, य हम आपको इस फिल्म की स्टार कास्ट से रुबरू कराते हैं, रन्वीर रानी यानि की प्रताप सिंग के रूप में टाइगर श्रॉफ, मीरा नंदन के रूप में श्रदा कपूर, आयान प्रताप सिंग रन्वीर के भाई के रूप में रितेश देशमुक, सीमा नंदन के रूप में अंकिता लोखंडे, राज नंदन के रूप में आशुतो श्राणा, डी सी पी विक्रान शेर्गिल के रूप में मनुझ बाच्पई, अखलेंद्र मिश्रा, चंकी पांडे, नोरा पते ही आइटम सौंग, टाइगर का एक इंट्रिव्यू आया था जिसमें उन्हों अपने टाइप कास्ट होने और अपनी फैमली के बुरे दिनों के बारे में बात थी, अपने इस इंट्रिव्यू में टाइगर ने बताया कि कैसे उनके परिवार की माली हालते इतनी खराब हो गई थी, कि उनके माता पिता को अपने घर की चीज हैं बेचनी पड़ी थी, ब कग को कई गुना और बढ़ा दिया, आईशा की फिल्म रिलीस से पहले ही लीक हो गई, अमिताब बच्चन, जैकी श्रॉफ, गुल्शन ग्रोवर और ड्रेटिना कैफ को लेकर बनी ये फिल्म, रिलीस के बाद बॉक्स आफिस पर अधे मों गिर गई, जबकि लोग कह रहे अमिताब बच्चन है तो फिल्म हिट ना भी हो तो उनके नाम के चलते खर्चा तो निकाल ही ले जाएगी, लेकिन नामिताब काम आए ना विग बी का नाम का ब्रांड, उसमय टाइगर सिर्फ 11 साल के थे, एक इंट्रिव्यू में उन्होंने बताया, मुझे याद है कि कैस अमारे घर के फर नीचर एक एक कर बिख रहे थे, जिन चीजों को मैं देखते हुए बड़ा हुआ था, वो चीजें अचानक घर से गायब होने लगी, फिर मेरा बैट भी चला गया और मैंने जमीन पर सोना शुरू कर दिया, ये मेरी जिन्दगी का सबसे बुरा अनभव है यही वो चीज थी जिसने टाइगर को जीवन में बहतर बनने के लिए मोटिवेट किया, टाइगर से हमेशा मीडिया को ये सिकायत रही कि वो कुछ अलग करने की कोशिश नहीं करते, वो लगातार एक ही तरह की एक्शन रोमेंटिक फिल्में कर रहे हैं, लेकिन टाइगर का में रोमेंस किंग का टाइटल आ जाता है, सलमान खान को देखते ही भाईजान वाला भाव मर्ट पड़ता है, अदमी के साथ एक लेबर जुड़ा हुआ है, इस कमप्टीशन से भरी इंडस्टी में ये चीज जरूरी है, जब भी मैंने कुछ औफ बीड करने की कोशिश की, जनता ने मुझे प्यार नहीं दिया, चाहे वो अफ्लाइंग जट का नो सखिया, उचाई लड़ाई से डरने वाला सुपर हीरो हो, या स्टुडेंट ऑफ दा येर टू का स्टुडेंट, जिसे कॉलेज में बुली किया जाता था, ये चीज मेरे ओडियन्स को पसंद नहीं आई, वो मेरा बागी टू से निकल कर कॉलेज के लड़कों से मार खाना पचा नहीं पाते, गलती से या बिना सोचे समझे एक तरह के खांचे में, फिट होते चले जा रहे हैं, तब तो बात दिक्कत वाली है, लेकिन टाइगर का ये फैसला सोचा समझा लग रहा है, और अ आजे द्योगन की ताना जी के बाद साल की सबसे बड़ी हिट फिल्म साबित हो सकती है, फिल्म बागी ट्री में टाइगर साब का साथ देने के लिए इस बार सधा कपोर होंगी, बागी ट्री फिल्म में सबसे जादा अपने एक्शन सीन्स को लेकर चर्चा में, टाइगर इन चार सो बम ब्लाष्ट के बीच लाइब एक्शन सीन किये हैं, इन सीन की वज़ा से टाइगर कई बार घायल भी हुए, बागी तरी की शूटिंग इंडिया, मुरको, मिस्र, शर्विया, तुर्की जैसे पांच अलग अलग देशों में हुई है, फिल्म के द्रिश्यों क एकदम असली दिखाने के लिए 100 किलो एक्स्प्लोजन का इस्तमाल भी किया गया है, भले ही ये फिल्म अभी रिलीज नहीं हुई है, लेकिन इसकी लोग प्रियता का अंदाजा इस बास से लगाया जा सकता है कि इसकी एडवांस बुकिंग के लिए लोग बॉक्स ओफिस की खिड़कियों पर तूट पड़े ले, बढ़िया एडवांस बुकिंग को देखते हुए ऐसा माना जा रहा है कि बागी तरी अपने पहले दिन ही 40 से 50 करोण का बिजनेस करेगी, बागी टू ने पहले दिन 25 करोण की बंपर कमाई की थी, लेकिन इस फिल्म को उस दिर बुकिंग में भी कुछ खास नहीं कर पाई थी, बागी तरी के एडवांस बुकिंग 10 करोण तक पहुँच गई है, अब देखना दिल्चस्प होगा कि क्या टाइगर की बागी तरी को वैसा ही रिस्पॉंस मिलेगा जैसा बागी टू को मिला था, अगर फिल्म को बागी ट दिन 40 करोण के उपनिंग देती है, तो आने वाले हबते में ये फिल्म 100 करोण से ज़्यादा का बिजनिस कर जाएगी, क्योंकि फिल्म के टेलर के साथ साथ फिल्म के गाने भी सोसल मेडिया पर हिट हो गए है, चाहे वो डू यू लम्मी हो या भंकर्स हो, सभी ने तहलका म चाया है, लेकिन क्रोना वाइरस फैलने की वज़ा से आसंका जताया जा रहा है कि इस फिल्म के कलेक्शन पर इसका असर पर सकता है, क्या बागी थिरी, वार, ठकसाफ हिंदुस्तान, हैपी नियर, भारत, बाह वली, प्रेमरितन धनपायो, शुल्तान जैसी फिल्मों को पी बिजनिस किया, ये तो वक्त बताएगा, लेकिन फिल्मे कल्यारों की बात मानें, तो ये कहा जा रहा है कि बागी थिरी वाक्स आफिस पर साड़े 500 करोन तक का बिजनिस आसानी से कर लेकिए, लेकिन टाइगर स्राप को क्रोना वाइरस से बचना होगा, दोस्तों जस फिल्म का आपको बेई सब्री से इंतजार हो रहा था, फाइनली आज यानी 6 मार्च को वो रिलीस हो चुकी है, हर तरह बागी 3 के चर्चे थे और आज दीदार हो ही गया, तो हम आपको बताएंगे फिल्म बागी का एकदम ओनिस्ट यानी इमांदार रिवियो दोस्तों फिल्म की ट्रेलर से आपको पता ही चल गया था कि छोटे भाई रौनी अपने बड़े भाई को हर पल, हर छण बचाते ही रहते हैं, बचपन में छोटे मोटे पंटों लोग से बचाता था, पहले अपने भाई को बचाने के लिए सिर्फ अगल बगल की गलियों मे जाता था, लेकिन जैसे जैसे ये दोनों भाई बड़े हुए, गलिया बढ़कर सरहदे हो गई, यानि कि अब दोनों भाई बड़े हो गए हैं, तो सीमाई भी बढ़ेंगी ही, तो रौनी का बड़ा भाई विक्रम चला जाता है सीरिया, वैसे जब विक्रम को पता है कि कुछ नहीं होने बाला, तो रौनी को भी साथ लेके जाता, लेकिन अगर ऐसा करता तो रौनी फॉरन कैसे गुम पाता, तो भाई विक्रम चला जाता है सीरिया और उसे जैशे लशकर के आतंगवादी धर दबोशते हैं और किर्नाप कर लेते हैं, अब रौनी कैसे अपने बड़े भाई को बचाता है, क्या उसे वो वापस जिंदा लेकर घर लोट पाता है, यही सब देखना बहुत रोवांच कारी है, चलिए आप बात कर लेते हैं फिल्म की बाकी चीजों के बारे में, शुरू करेंगे अफकॉस अपने चीते मतलब की टाइगर श्रॉप से, ट उसके भाई को कोई तंग करता है, तो हवा को चीरता हुआ आ जाता है, और दुश्मनों के छक्के छुड़ा देता है, और इस सब के बीच ओडियन्स को बड़ा मसा आता है, टाइगर ने जैसे की इंटरव्यू में भी बताय था, कि फिल्म बागी 3 की कहानी मैं व्स मायंग मैन व्स नीचर और मैन व्स मशीन की लड़ाई है, तो भाई यही सब कर रहा है टाइगर, आओ देख रहा है नताओ और धुआ धार तुड़ाई, सारे आक्शन सीन्स रियल, लाइव और वी एफेक्स का बहुत कम इस्तमाल करके बने हैं, इसलिए यही फिल्म की सबसे बड 23 के लिए उन्होंने जोग दी है, जो बखुवी फिल्म में दिख रहा है, और टाइगर ने अपनी पॉफिक बॉड़ी और एटिचूट से सारे आक्शन सीन्स को एकदम रियल और प्यॉर बना दिया है, मतलब एहमत खान का डिरेक्शन और टाइगर के काना में खुब दिखा रहे हैं, बात करें फिल्म की हिरोई श्रद्धा कपूर की तो अनफॉर्चुनेटली उन्हें जादा परफॉर्म करने का मौका ही नहीं मिला, लेकिन जितना मिला उन्होंने उसे बखुवी निभाया, फर्स्ट हाप में उनकी कॉमिक टाइमिंग रिलीव देती है औ तो आग ही लगा रही है, टाइगर के बाद जिसे इंपॉर्टन्स मिली है वो है रितेश देश मुक, हाना कि फिल्म में कहीं नहीं बताया गया कि रितेश इतने स्लो क्यों है, मतलब कि वो हमेशा मुसीबतों में क्यों फस जाते हैं और उन्हें क्यों प्रोटेक्शन की जर बात करें सीरिया वाले सीन की तो आपको जरूर ट्यारिफाई करेगा और विलेंज को देखकर आप डर जरूर जाएंगे, खासकर अबू जलाल जो फिल्म का में विलें है, उसकी स्क्रीन प्रेसेंस बहुत अच्छी है, लेकिन यहाँ पर फरहास सामजी कही न कहीं चूप जाते हैं अबू जलाल के डायलोग्स के लिए, जो कि अबू जलाल के करेक्टर के साथ जस्टिस नहीं कर रहे हैं, लेकिन अबू ने अपने किरदार के साथ बखू भी नयाय किया है, फिल्म के म्यूजिक की बात करें, तो म्यूजिक आवरिज है, लेकिन राहत की बात ये ह कि फिल्म में जादा गाने नहीं हैं लेकिन अहमद खान के आक्शन डिजाइन बहुत जादा इंप्रेसिव है अनफॉर्चुनेटली ये बात हम कैमरा वर्क और सीजी आई के लिए नहीं कह सकते हैं दोस्तों सीजी आई का मतलब होता है यानि ग्राफिक्स का अस्तमाल करके आप रियल सीन्स और अनिमेशन क्रियेट करते हैं लेकिन इस फिल्म में सीजी आई काफी वीक है तो फ्रेंड्स अगर आप धमाकेदार आक्शन के शौकीन है तो आपको ये फिल्म ज़रूर देखनी चाहिए लेकिन कहानी के जादा ना रखे दोसों बॉलिवर्ट के लिए 2020 के पहले दो मेहिने अच्छे नहीं रहे अज़े देवगन की फिल्म ताना जी को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारी फिल्म में बॉक्स ओफिस पर कुछ खास अमाल नहीं दिखा पाई ऐसे में अब सारी उमीदे टाइगर लुपे पार कर ले है और वागी के सामने बहुत बढ़ा टार्रेट है नामबर बागी और बागी टू का फैंस के बीछ तो बागी ओर बागी चू सुप हिट रही थी और टाइगर श्रॉप की फैन फॉल्वेंग बुढ़ गयी थी बागी स्री का ट्रेलर भी लोगों को काफी पसंद आया था और इसने तीन ही दिनों में 100 मिलियन क्रॉस कर लिये थे जो कि अब तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है इसलिए ये बात तैमानी चा रहे ही है कि ये फिल्म वीकेंड में धमाका ही करेगी इस फिल्म से सिंगल स्क्रीन वालों को भी बहुत उमीद है लंबे समय बाद ऐसी फिल्म आ रही है जिससे सिंगल स्क्रीन वाले कमाई करने की सोच रहे है फिल्म छोटे शेहरों में भी अच्छा बिजनस कर सकती है बागी 3 ने बॉक्स ओफिस पर अच्छी शुरुवात की है मल्की प्लेक्स के सासा सिंगल स्क्रीन पर भी ये सिर्म काफी भीर जुटा रही है हालांकि बागी 2 वाला क्रेज नजर नहीं आ रहा लेकिन उमीद है कि दोबहे शाम और रात वाले शो पूरी तरह से भरपाई कर लेंगे दोस्तों आपको बता दे बागी 3 को टोटल 4000 स्क्रीन पर रिलीस किया जा रहा है जिन में से 1100 बाहर कंट्रीज की है और बागी 3 के लिए सिर्फ भारत में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में लोग पागल हो रहे हैं इस फिल्म में इंटरनेशनल लेवल का आक्शन आपको नजर आएगा जिसे पांच देशों की टीम्स ने तयार किया है अब भई जब इतना जादा फिल्म में भराक हुआ है तो लोग पागल होंगे ही चलिए बात कर लेते हैं उन बाहतों के बारे में जो बागी 3 का बॉक् एक्जाम्स जिया दोस्तों मर्च में चल रही परिक्षाओं की वजए से माहुल टेंस्ट है और ऐसे में लोग कम ही फिल्में देखने जाते हैं यहां तक 10 और 12 की बच्चे भी इस बात से बेहत परेशान थे कि बागी 3 बोर्ड एक्जाम के दौरान क्यों रिलीस की जा रह आप सबी जानते हैं कि कोरोना वाइरस की वजए से दुनिया भर में तहल का मचा हुआ है और अब इंडिया में भी लोग डर के साहे में हैं कोरोना वाइरस के डर के कारण फिल्म की ओपनिंग पर असर पड़ सकता है क्योंकि लोग पबलिक प्लेस में जाने से कतरा रहे हैं फिर इन सब के बावजूद अंदाजा लगा जा रहा है कि फिल्म 25 करोर से उपर की कमाई कर ही लेगी बागी 2 के पहले दिन के किलेक्शन से बागी 3 आगे निकल पाएगी ये देखना भी दिल्चस्प होगा वैसे आपको क्या लगता है क्या बागी 3 बन पाएगी 500 करोरी फ शोशल मीडिया पर भी फिल्म को लेकर तमाम रियाक्शन सामने आ रहे हैं बागी 3 में एक बार फिर टाइगर श्रॉफ का जबर्दस्त आक्शन देखने को मिल रहा है शोशल मीडिया पर लोग टाइगर के आक्शन की तारीफ करते हुए उन्हें रॉकेट बता रहे हैं वहीं फिल्म की भी तारीफ हो रही है फिल्म में टाइगर श्रॉफ और श्रधा कपूर के अलावा रितेश देश मुख ने एहम किरदार निभाया है श्रॉधा कपूर ने टाइगर की लव इंट्रेस्ट का रोल प्ले किया है वहीं रितेश ने टाइगर के भाई की भूमी का निभाई है बागी त्री पूरी दुनिया में 5000 स्क्रीन पर रिलीज हुई है जिसमें भारत में 4400 स्क्रीन पर रिलीज हुई है ताइगर की ये पहली फिल्म है जो इतने बड़े लेवल पर रिलीज हुई है और इसी के साथ ताइगर के फैंस ने बागी 3 देखने के लिए एडवांस बुकिंग कराए फिलाल सोशल मीडिया पर बागी 3 ट्रेंट पर है हर जगह चर्चा सिर्फ टाइगर की हो रही है टाइगर के फैंस को ये फिल्म बहुत पसंदा रही है कुछ लोगों ने तो फिल्म को चार स्टार देते हुए इसे ब्लॉक बस्टर बताया है सोशल मीडिया पर लोगों ने बागी 3 को शांदार फिल्म बताया टाइगर के आक्शन सीन्स और परफॉर्मेंस की तारीफ की गई है इसे बेस्ट आक्शन मूवी भी बताया इसके बाद टाइगर शौफ की मा आईशा ने बागी 3 देखने के बाद लिखा मेरे बागी भगवान तुम्हारा भला करे मेरे पास शब्द नहीं है ये बताने के लिए कि तुमने मुझे कितना गर्व महसूस कराया है बागी 3 की शांदार कास्ट और क्रू को भी आशिरव टाइगेरियन और आक्शन फैंस जाओ और फिल्म देखो हिंदी सिनेमा में तुमने ऐसा आक्शन नहीं देखा होगा जान लगा दिया इस शांदार फिल्म को देने के लिए किसी ने टाइगर के आक्शन सीन्स और परफॉर्मेंस की तारीफ की है तो किसी ने इसे बेस्ट मूवी भी बताया है फैंस गेस कर रहे हैं कि फिल्म असानी से दो सकडोर क्लब में एंट्री कर लेगी यहां तक कि किसी ने ये भी लिखा कि ये फिल्म पूरी तरह से एक मसाला इंटर्टेन्मेंट फिल्म है जिसमें आक्शन सीन्स की भरमार है पूरा फोकस एंटर्टेन् में रिलीज हुई बेस्ट अक्शन फिल्म है ये फिल्म ब्लॉकबस्टर है फिल्म को चार स्टार दिये हैं और टाइगर के फिल्म को पैसा वसूल बताया है और टाइगर के पॉफॉ Millennor की तारीफ भी की है तो आपको कैसी लगी ये मूवी आप हमें कमेंट करके बता सकते ह जिस मूवी का लोगों को बेसबरी से इतजार था उसकी रिलेजिंग हो चुकी है और देश विदेश में ये छे हजार से जारा स्क्रीन्स पर रिलीज हुई है बागी 3 मूवी की फर्स डे स्क्रीनिंग पर बहुत से सितारे रही मौजुद जिस में दिशापाटनी, रिटेश देशमोख, वरंधवन, चंगी पांडे, श्रदा कपूर, तारा सुतारिया, फिल्मेकर साजिद नाडियावाला, कॉमेडी किंग कपिल शर्मा, संजे कपूर, पूजा हेड़े, कबीर खान बागी 3 के डिरेक्टर एहमत खान और पूरी कास्ट एंटी, समेट कई हस्तिया स्क्रीनिंग पर मौजूर रही बागी 3 के ट्रेलर के बाद से ही इस मूवी के आक्शन्स की जमकर तारीफ हो रही थी इस मूवी की रिलीजिंग के बाद से ही इसके काफी आक्टर भी फैन हो गए हैं जिसमें सबसे पहले नबर पर आते हैं टाइगर श्रॉफ के पापा यानी जैकी श्रॉफ जिन्होंने कहा कि अपना बच्चा डिसपोइन नहीं कर सकता इस मूवी की जान है इसके आक्शन्स इसी पर सलमान खान ने कहा कि यंग आक्शन हीरोज में मुझे सबसे अच्छा लगता है टाइगर श्रॉफ मूवी वार के बाद से ही रितिक और टाइगर में काफी अच्छी दोस्ती हो गए थी इसी मूवी पर रितिक ने कहा कि अगर इसी स्पीड से टाइगर श्रॉफ आक्शन करते रहे तो उनको बॉलिवूड में टॉप पर आने से कोई नहीं रुप पाएगा इस मूवी की अगर बात करें तो ये पहले वाली दोनों मूवी इसको पीछे सोड़ सकती है क्योंकि इसके ट्रेलर से ही धमाका मच गया था तो मूवी तो जबरदस्त पुफां करें गी इस मूवी में ऐसी बहुत सी चीज़े हैं जो गौर करने वाली हैं जैसे की इसमें सर्विया की आर्वी ने खुद हेलिकॉप्टर और टैंक चलाए इसमें सर्विया की गवर्नमेंट ने भी काफी साथ दिया इस मूवी को लेकर अपवा भी थी कि इसमें VFX यूज हुए हैं जिसको सिरे से नकार दिया गया ये कहकर कि इसमें रियल आक्शन्स है और 400 से ज्यादा रियल धमाके भी इस मूवी का पाड़ रहे हैं इसमें जितने भी वेपन्स और टैंस यूज हुए हैं सब असली थे जिससे ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कि इस मूवी के आक्शन्स ही इस मूवी की जान है ये बॉक्स ओपिस पर कैसा परफॉर्म करेगी ये इसकी रिलीजिंग के एक हफ़ते बाद ही पदा चलेगा लेकिन इसका फर्स डे काफी अच्छा जा रहा है आपका स्वागत करता हूँ बॉलेगराद के गलियारे में बॉलिवूड अपनेता टाइगर स्राप अब 29 साल के हो गए बॉलिवूड आक्टर जैकी स्राप और आईसा स्राप के बेटे टाइगर ने कम उम्र में ही बॉलिवूड में अपनी पहचान बना लिए टीन एजर्स के बीच टाइगर के लोग प्रेता देखते ही बनती हैं उनके डांस के स्टेप और फाइटिंग की स्किल्स बॉलिवुट के दिगजों को हैरान कर चुटी हैं टाइगर फिल्मों में भले ही मस्ती करते दिखाई देते हूं लेकिन असल जिंदगी में वो बिल्कुल सांत रहना पसंद करते हैं पार्टियों में भी वो बिरले ही नजर आते हैं टाइगर स्राप का जन मुंबई में हुआ था साजिद नाडिया वाला के फिल्म हीरो पंथी के साथ टाइगर ने 2014 में अपने कैरियर की सुरुवात की थी टाइगर डांस के शौकेन और फिटनेस फ्रीक भी ऐसा कहा जाता है कि टाइगर आज की पीडी के इवा के बिपरीत ना तो सराप का सेवन करते हैं और ना ही सिग्रेट को हाथ लगाते हैं अला कि एक फिल्म शूट के लिए उन्होंने सिग्रेट को मुह लगाया था लेकिन उन्होंने इसे प्रोफेशनल कमेंटमेंट का नाम दिया था टाइगर का असल नाम हेवन सराप है उनके करीबी बताते हैं कि बच्पन में वो बहुत काटते खरोचते थे जिसकी वज़ा से फिल्मों में उनका नाम टाइगर रख दिया टाइगर बॉलिबुड में रितिक रोशन को अपना गुरू मानते टाइगर के डांस की भी काफी तारीफ होती है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि टाइगर ने डांस की सुरुवात अपनी पहली फिल्म से ही की थी एक शो के दौरान टाइगर ने बताया था कि मैंने डांस सीखने की सुरुवात अपनी पहली फिल्म से ही की थी लेकिन लोगों को इस पर भरोसा नहीं होता खोश ने पूछा कि आप लोगों को जन्मजाब डांसर लगते हैं। तो इस पर टाइगर ने बताया कि मैं अच्छा डांसर नहीं हूँ, बस कोरियोगराफी पर मेहनत करता हूँ। अगर आप मुझसे इस वक डांस करने के लिए कहेंगे तो साइद मैं ना कर पाऊँ। मैं वही कर पाता हूँ जो सिखाया जाता है। अपने पांच साल के कैरियर में टाइगर ने छे फिल्मों में काम किया है। हीरो पंती उनकी पहले फिल्म थी, इसके बाद बागी, एफ फ्लाइंग जट, मुन्ना भाइकल और बागी टू रिलीज हो चुकी। अने वाली फिल्म से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो कितने फिल्म फिल्मों के लिए बेहत गंभीरता से प्रैक्टिस कर रहे हैं। उन्होंने रैंबो और बागी तरी जैसी फिल्मों में जबर जस्ट आक्शन सिंस देने के लिए इंटरनेशनल आर्टिस्ट से मार्सल आर्ट की ट्रेनि से हाथा पाई करते हुए दिखाई दिए। टाइगर स्राप के एक्शन फिल्मों में उनके क्लीन इस्टंड और फ्राइट सिंस इसी वज़ा से होते हैं। क्योंकि ट्रेनिंग में वो कोई भी गलती नहीं करते। टाइगर को हमेशा गंभीरता और लगन से अपना काम करते पर देखा गया। टाइगर स्राप इस वीडियो को सेर करते हुए कैप्शन में लिखा। दुनिया भर के आर्ट्रिश संक काम करने वा सीखने की सांदार खुसी होती। मैं आपको बता दू टाइगर स्राप और रितिक रोशन जल्द ही एक साथ फिल्म में नजर आने वाले इसमें टाइगर और रितिक का चोरदार अंदाज देखने को मिलेगा। टाइगर के हिट फ्रेंचाइजी बागी 3 का तीसरा पार्ट पर काम स्रू हो गया। और टाइगर का खतरनाक एक्शन इसमें देखने को मिलेगा। यहीं नहीं। टाइगर स्राप बॉलिविड की सु तो आज़ी बागी 3 का टीजर भी लांच किया जाएगा। जहां इसके पहले पार्ट यानि की 2016 में रिलीज हुआ, सफल रहा और इसका अगला पार्ट बना 2018 में, वो भी रिलीज हुआ, जिसने 253 करोड का कलेक्शन किया, 69 करोड में बने इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर 253 करोड की कमाई कर रिकॉर्ड बना दिया, अब तीसरे पार् पहले से और भी ज्यादा एक्शन देखने को मिलेगा, जाहे वो इस्टोरी हो या फिर एक्शन या फिर डांस, बागी 3 एक एक्शन मुवी है, फिल्मे लीड में है टाइगर शौफ और श्रद्धा कपूर, श्रद्धा सबसे पहले टाइगर के साथ बागी में नजर आई, उसके बाद दिशा ने उन्हें रिप्लेस किया, लेकिन श्रद्धा के बारे में सभी जानते हैं और एक बागी 3 में आने के बाद, साजीन नाडियाड वाला कहते हैं, श्रद्धा कपूर के आने से बागी की पूरी टीम बहुत खुश है, बागी में टाइगर और जैजी के फैंस दोनों के साथ आने से काफी एकसाइटीड होंगे, इसी बात पर श्रद्धा कपूर का कहना है कि फैमिली में वापसी आके मैं बहुत खुश हूँ, ये साजीत सर के साथ मेरी तीसरी फिल्म है, टाइगर संग दूसरी और एहमद सर के साथ पहली फिल्म होग इसमें कोई शक नहीं और जिसकी तैयारी एहमद खान ने अभी से शुरू कर दी है, रिपोर्स की माने तो इस फिल्म के लिए टाइगर शौफ सीरिया में जाकर ट्रेनिंग लेने वाले हैं, फिल्म के कुछ हिसों की शूटिंग खाडी देशों में ही की जाएगी, एहमद चाते हैं कि बागितरी के लिए टैगर भारी हतियारों के साथ ट्रेनिंग लेगी, फिल्म के लिए, रिसरच के दौरान एहमद खान को यह जानकारी मिली कि सीरिया में काफी उंढ़ा ट्रेनिंग कैंप्स हैं, लόगर नम्बर वन में टैगर सीरिया जाकर धूम सिरीज के ब और टाइगर के fight scenes को देखना काफी दिल्चस्प होगा। या अगर supporting role में आएंगे तो ये भी धमाकेदार होगा। दोस्तो टाइगर श्रॉफ उन्हें स्टार्ट्स में से हैं जो आते ही छागे। टाइगर श्रॉफ यूद के साथ साथ बच्चों का भी दिल जीत ले गए। टाइगर ने बहुत कम फिल्में की लेकिन इनके बारे में आज हर कोई जानता है। कुछ फिल्में दे कर इनों ने बॉलिवुड में अपनी एक अलग identity बना ली। वो एक्शन और डांस में इतने माहिर हैं कि इस सभी को दिवाना बना देती हैं। लेकिन ये कहान इक शुरू हुई थी फिल्म एंटर दड्राइगन बूसली की फिल्म से। उस फिल्म ने टाइगर को इतना इंस्पायर किया कि टाइगर ने मार्शल आर्ट सीखनी का मन बना लिया। टाइगर ने टाइकुंडो में 5 डिगरी बेल्ट हासिल की जो की एक बहुत बड़ी achievement मानी चाती है। अगर बात करें डान्स की तो माइकल जैक्सन और बॉलिवुड के सूपर हीरो रितिक रोशन से काफी इंस्पायर है। उनका ड्रीम था कि वो रितिक रोशन के साथ किसी फिल्म में काम करें और नजर आए। उनका मानना है कि रितिक जैसा कोई भी नहीं है। और ना ही हो सकता है। वो मेरे आइडल हैं क्योंकि वो अच्छे एक्टर के साथ साथ अच्छे डान्सर भी हैं। उनके फिल्मों का कलेक्शन बहुत अलग है। जिसकी वज़ा से बॉलिवुड में उनकी अलग आइडेंटिटी है। लोग उन्हें सोशल मीडिया पर काफी ट्रोल कर रहे थे। जब इस बार में बात हुई तो उन्होंने कहा कि उनकी जिन्दिगी का सबसे बुरा समय था वो। उन्हें ऐसा लग रहा था कि उन्हें असेप्ट नहीं करेगी और फिल्म फ्लॉप हो जाएगी। लेकिन जब फिल्म रिलीज हुई तो फिल्म ने तीन दिन में 21 करोड के आकड़े को पार कर लिया। ये एक non-actor और established actor के लिए बहुत बड़ी बात थी। फिल्म ने overall 50 करोड का कलेक्शन किया। फिल्म successful होने के बाद लोगों का perception टाइगर के लिए बदल गया और आज उनकी fan following किसी stars से कम नहीं। लेकिन शुरुवाती दिनों में टाइगर के उपर बड़ा pressure था। क्योंकि वो एक star get थे। टाइगर को उनके पापा यानि की जैकिट शौफ से हमेशा compare किया जाता था। माना की दोनों के career की शुरुवात काफी अलग थी लेकिन फिर भी। और ये बात खुड टाइगर ने कही थी कि मेरे काम को हमेशा मेरे पापा के साथ compare किया जाता था। इसलिए failure का डर उन्हें हमेशा बना रहता था और उसी चक्कर में उन्हें फिल्मों में और ज्यादा मेहनद करना पड़ता था। इनकी पहली फिल्म से ही इन्हें action hero माना जाता है the real action hero इसलिए उनकी दूसरी फिल्म बागी भी काम्याब रही। टाइगर उन्हें एक्टर्स में से हैं जो body double और stuntman का use नहीं करते बिलीव ही नहीं करते एक्शुल में। उनका कहना है कि अगर सारे रिसके stunt लिहाजा नवंबर में टाइगर सीरिया जाकर हतियारों को चलाने की training लेने वाले थे। जैसे कि M16, 84 और rocket launcher साथी साथ शद्धा भी कलरही पट्टू की training ले रही है। आपको बताते कि श्रदा इन दिनों filmmakers की पहली पसंद बनी हुई है। वो बागी 3 के अला वरुन के साथ street dancer समेथ पांच बड़े बजट फिल्मों में नजर आने वाली है। नजर डालते हैं उनकी आने वाली फिल्मों पर तो पहली फिल्म है बागी 3। श्रदा कपूर को बागी 3 के लिए final कर लिया गया है। वो एक बाद फिर टाइगर शॉफ के साथ silver screen पर नजर आएंगी। श्रदा बागी का हिस्सा तो रह चुकी है। इसके बाद बागी 2 में टाइगर की कधित girlfriend ने एहम भूमी का निभाई थी। अगली फिल्म है street dancer रैमोडी सुजा के इस फिल्म street dancer में भी श्रदा कपूर नजर आएंगी। उनके अपोजिट वरुंदहोन होंगे। बतादे की साल 2015 में रिलीज हुई ABCD2 की success के बाद रैमोडी सुजा street dancer लेकर आ रहे हैं। ये फिल्म आठ नौबर 2019 को रिलीज होगी। उसके बाद है साहो। बाहु बली जैसी blockbuster फिल्म देने वाले actor प्रभास साहो लेकर आ रहे हैं। इस फिल्म के साथ श्रदा तेलगू सीनेमा में अपना सफर शूर करने जा रहे है। ये फिल्म 15 अगर 2019 को रिलीज होगी। बतादे की प्रभास और श्रदा पहली बार स्क्रिंग पर साथ नजर आएंगे। शीचोरे इसमें पहली बार श्रदा कपूर को शुषान सिंग राजबूत के साथ सिल्वर स्क्रिंट पर देखा जाएगा। ये फिल्म 30 अगर्स 2019 को रिलीज होगी। साइना नहवाल बायोपिक मशूर बैडमिंटन प्लेयर साइना नहवाल पर बायोपिक बन रही है जिसमें उनका किर्दान श्रदा का पूर्दी भा रही है। इस फिल्म की शुटिंग शुरू हो चुकी है ये फिल्म भी इसी साल के आगरी मेने में रिलीज होगी। दोस्तों इन दोनों नाम के अलावा एक और नाम सामने आया है वो है अक्षर कुमार का अफवाव की माने तो सूपर हिट बागी फ्रेंचाइजे की तीसरी फिल्म याने की बागी त्री में टाइगर शौफ के साथ अक्षर कुमार भी फाइनल होंगे। बागी तुकी बेजोर सफलता के बाद साधीर नाडियाड वाला इस फिल्म को पहली दो फिल्मों से भी बड़ा बनाना चाहते हैं लिहाजा उन्होंने टाइगर के साथ अक्षर कुमार को जोड़ने की प्लैनिंग की है फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम कर चुके हैं रिपोर सारे रिस्की सीम एक स्टंट मैं करेगा तो उनको पूरा क्रेडिट उने मिलना चाहिए हीरो से ज्यादा स्टंट मैं अपने जान का जोखिम दालते हैं दोस्तों टैगर शॉफ के स्टंट के सभी कायल है और ये बात उन्होंने हीरो पंती बागी बागी टू में सब में प् बागी टू में उन्होंने 120 फुट की उचाई से छलांग लगाया था फिल्मों के अलावाद साथ साथ इन्होंने अपना खुद का ब्रेंड लॉंच किया है प्रॉड ये एक एक्टिव फैशन क्लोथिंग प्रेंट है जिसकी वैल्यू मार्केट में 4 बिलियंड डॉलर है दोस्तो रोल, साउंड, कैमरा, एक्शन ये वर्ड आप बहुत बाहर सुनते होंगे क्योंकि इसी से हमारे फिल्मों के शुरुआत होती है चाहे वो हॉलिवूड हो या फिर बॉलिवूड इन वर्ड का स्तमाल कर कुछ डैरेक्टर्स ऐसी ऐसी फिल्में बना देते हैं जिन अलग करें जैसे कि टॉलिवूड, कॉलिवूड, पॉलिवूड, सैंडल्वूड, ओलिवूड और चॉलिवूड तो 46% आउट ओफ हंड्रेड बॉलिवूड फिल्में प्रोड्यूस करती हैं तमिल, तेल्गू, कनर्ण मिलाकर 36% और रेस्ट ओफ 12% बाकी की इंडस्ट्री बॉलिवूड को दुनिया की biggest movie industry मानी जाती है, चाहे अब वो employed को लेके हो, मतलब कि कितने लोग इस industry में काम करते हैं, या फिर number of films produce को लेके हो एक report की मानी तो 2014 में over 3.5 billion tickets बिखेते पूरे world में एक साल के अंदर और 9 लाग tickets बिखेते सिर्फ इंडिया के Bollywood cinema से, जो की Hollywood के comparison में बहुत ज्याता था Bollywood के पास एक से बढ़के एक directors हैं, और यूं कहें की थे भी, चाहे वो यश चोपडा हो, जिन्होंने दिवार, वीर जरा, डर, काला पथत, त्रिशूल, वक्त, कभी कभी, लंहें, सिलसिला, इत्तिफाक जैसी, सूपर डूपर हिट फिल्में दी, संजलीला बंसाली, जिन आदित्य चोपडा, दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे, रब ने बना दी जोडी, मोहबते, ये Bollywood के कुछ directors हैं, और उनकी फिल्में हैं, जो काफी famous होई थी, हमारे Bollywood में ऐसी बहुत से फिल्में बनी हैं, जिन्हें कभी कोई भुला नहीं सकता, और ये सफर शुरू ह हुआ था 1949 से, और अभी तक लाखो करोडों फिल्में बन चुकी हैं, लेकिन उन्हें में से कुछ ऐसी फिल्में भी हैं, जो सदियों तक लोगों को याद रहेंगी, जो अमर हो चुकी है, उनकी जगा कोई नहीं ले सकता, पहली फिल्म का नाम लुगा, October 1995 में रिलीज जो भी 16 से 20 साल की उम्र में था, हालकि मैं उसमें पैदा नहीं हुआ था, और अगर हुआ होता तो इस लिस्ट में मैं भी शामिल होता, इस फिल्म के डायलोग हम आज भी यूज करती हैं, और पलेट, पलेट पलेट वला डायलोग थो सब को याद ही होगा, राज अगर ये लेकिन इस फिल्म ने नए यूद को कई सारे मैसेजिस दिये, कि सबने देखो, जरूर देखो, बस उनके पूरे होने की शर्त मत रखो, फिल्म को किसने डायरेक्ट किया था सभी जानते हैं, आदित्य चोपला ने, कास्ट में थे दक्तियंग खान और काल जोल, इस फिल्म क और उनका उस फिल्म में डायलोग, ओय होय होय, पूछो ही मत, आमिन कुछ डायलोग फे नज़र डाल ही लेते हैं, तो असरफ वली, आपका पाकिस्तान जिन्दाबाद है, इसमें हमें कोई अतराज नहीं, लेकिन हमारा हिंदोस्तान जिन्दाबाद है, जिन्दाबाद था और जिन्दाबाद रहेगा, अगला डायलोग था, अगर मैं अपनी बीवी बच्चे के लिए सर जुका सकता हूँ, तो मैं सब के सर काट भी सकता हूँ, ये कुछ हार्ड हीटिंग डायलोग्स थे, ऐसे डायलोग्स और भी हैं पूरे फिल्म में, फिल्म ने कलेक्शन किया था लगभग 80 करोड का, इस फिल्म की कहानी के साथ साथ इस फिल्म के गाने और सनी पाजी का उखाड़ा हुआ हैंड पंप भी इतिहास के पन्नों में दर्ज है, अगला नाम है मदर इंडिया, फिल्म आई थी 1957 में, फिल्म को लिखा था महबूब खान ने, डिरेक्ट और अभी क्या था महबूब खान ने, फिल्म में लीड में थे नरगे, सुनिलदत और राज हुमार, ये एक्टर तो सब को याद होगा, और कोई हो ना हो, इनकी हर कोई नकल करता था, मिमिकरी करता था, जैने हम तुम्हें मारेंगे और जरूर मारेंगे, पर बंदूग भी हमा होगी, और वो वक्त भी हमारा होगा, फिल्म सौदागर, इनके रूल्स काफी अलग थे, जहां आज की जैनरेशन्स कैमरे को पूछती है, लेकिन इनका था की कैमरा पहले इनके चरोणों में आके गिरे, और उसके बाद ये कोई शौट देंगे, आपने अगर नोटीस भी क आगा तो इनकी एंटरी में पहले इनके जूते दिखाई देते थे, उसके बाद कुछ अलगाता था, इस फिल्म की कहानी एक गाउ में गरीबी से लड़ रही राधा की कहानी है, जो अपने बच्चों को पालने पोशनी के लिए बहुत मेहनत करती है, और फिल्म के एंड मे वो खुदी अपने बच्चों को मार देती है, फिल्म सूपर डूपर थी, इस फिल्म ने उस समय 80 मिलियन का कलेक्शन किया था, 80 मिलियन बोले तो 1 मिलियन में 10 लाग होता है, अब आगे खुदी हिसाब लगा लो, 1976 की वो फिल्म जिसमें बसंती और धन्नो एक्टर से भी ज चब्दों में पिरोता था और दुनिया को देता था, इस फिल्म के कैरेक्टर जै, वीरू, गबर या उनके डायलोग्स कितने आदमी थे, ये हाथ मुझे दे दे ठाकूर, अग तेरा क्या होगा कालिया, इसके साथ ही और भी ना जाने कितने हार्ट हीटिंग डायलोग्स थ अगर तीन गंटे की ये फिल्म थी, और अपने आप में ही एक एतिहासि, इस फिल्म को इसके गाने डायलोग्स और सेट्स के लिए आज भी जाना जाता है, अगर कुछ इडायलोग्स की बात करें तो, सलेम तुझे मरने नहीं देगा, और अनार कली हम तुझे चीने नहीं देंगे। आशिक और शराबी कभी नहीं पूल सकता, इनका एक बहुत फिमस डायलोग भी है, कौन कम वकत बरदास्ट करने के लिए पीता है, मैं तो पीता हूँ कि सांसे ले सकूँ, या फिर उनका एक और डायलोग है कि तकदीर बदल जाती है, जमाना बदल जाता है, शेंशाय बदल जाते हैं, मगर इस बदलती दुनिया में महबत जिस इंसान का हाथ थाम ले, वो इंसान नहीं बदलता है। करांते फिल्म को अब तक की सबसे अच्छी और देशभक्ती फिल्म कही जाती है। अम बात करने थे बागी 3 के बार में तो जान लेते छोटी मोटी जानकारी, तो बागी 3 की फिलाल फिल्म के रिलीस डेट एनाउस्मेंट नहीं की गई है। लेकिन 2019 में टाइगर की विवस्था यान की बीजिनेस को देखके उमीद की जारी की बागी 3 अगले साल यान की 2020 में धमाका करेगी। जहां फिल्म को डिरेक्ट करेंगे, एहमद खान और फिल्म को प्रोड्यूस करेंगे साजीड नाडियाडवाला। फिल्म का बजेट है 100 करोड और कहा जारे कि ये फिल्म आराम से 300 करोड का बिजनेस कर लेगी। फिल्म प्रेजेड नाडियाडवाला ग्रैंटसन एंटर्टेन्मेंट, दिस्टिबूटिट वाइ फॉक्स स्टार स्टूडियोज। दोस्तों आपको बताना चाहूंगी कि बागी 3 के लिए अक्षे कुमार से बात की जा रही है और अक्षे कुमार की तरफ से भी पॉजिटिव रेस्पॉंस मिल रहा है क्योंकि जब बागी 2 रिलीस हुई थी तब अक्षे कुमार ने टाइगर शोफ के एक्शन की बहुत ता दोस्तों पिछले साल बागी 2 से बॉक्स ऑफिस पर रिकोर्ड तोड कमाई करने वाले टाइगर शोफ इस साल भी कहीं धमाके करने वाले हैं इस साल स्टुडेंट ऑफ दा इयर 2 के बाद वो यश्राज बैनर के तले रितिक रोशन के साथ धमाके दार एक्षन फिल्म बनान इसरा सेक्वल है टाइगर शोफ ने अपने सोशल मीडिया काउंट पर बागी 3 का फर्स्ट लुक शेयर करते हुए जानकारी दी है कि ये फिल्म अगले साल यानि की 2020 की 6 मार्च को सिनेमा घरों में दस्तक देगी बागी फिल्मों की तरह ये फिल्म भी टाइगर के जबरद अपने कई फ्लेवर फैंस के सामने पेश करने वाले हैं और आपको बता दे कि टाइगर शोफ ने दो दो बड़ी सीक्वल फिल्म में भी फाइनल कर ली है और ऐसा मालूम होता है कि बॉलिवुड में अब सीक्वल फिल्मों का दौर चल रहा है दोस्तों टाइगर शोफ के लिए बीता साल काफी धमाकेदार रहा है जहां फिल्म बागी टू ने बॉक्स ओफिस पर कहीं रिकॉर्ड तोड़ कर रख दिये तो वहीं एक के बाद एक टाइगर को फिल्में भी मिलती रही और आपको बता दे कि आने वाले दिनों में टाइगर एक से बढ़कर एक किरत नहीं कौन कौन सी धमाकेदार फिल्म है सबसे पहली फिल्म है स्टुडेंट ओफ दईयर करं जोहर के धर्मा प्रोडक्शन बनने वाली इस फिल्म में टाइगर दों सीनाओं के साथ रोमान्स क finely घंल में बैस न क्रिभी और तारा सुटार्य में वाले और फिल्म का रितिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की अनाम फिल्म यश्राज बैनर कले बनने जा रही इस फिल्म की शूटिंग पिछले साल शुरू हो चुकी है और इस फिल्म के जर्ये पहली दफार रितिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की जोड़ी एक साथ नजर आने वाली है और दोस इसकी रिलीज से पहले ही इसके अगले पार्ट का एलान कर दिया था। वही हाल ही में टाइगर को रोहित शेटी के आफिस के बाहर भी देखा गया है जी हाँ और ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि जल्द ही टाइगर रोहित की एक्शन फिल्म में देख सकते हैं। और आपको बता दे कि रोहित काफी लंबे समय से टाइगर के साथ फिल्म भी बनाना चाहते थे। तो वही दोस्तो अब टाइगर शोफ हॉलिवुड की सूपर हिक फिल्म रैम्बो के रीमेक में भी नज़र आने वाले हैं। दोस्तो इसमें कोई शक नहीं कि टाइगर शोफ बहतरी नभी नेताओं में से एक है। और बीते साल उन्होंने एक बहतरीन फिल्म दी और उस फिल्म ने एक सो साट करोड से उपर की कमाई की थी। ने असल हम बात कर रहे हैं बागी टू के बारे में। टाइगर ने कहा मुझे अंदाजा नहीं था कि बागी टू को लोग इतना पसंद करेंगे। लहाजा उसकी सफलता के बाद अब मुझ पर प्रेशर और बढ़ चुका है। अब लोगों को इस सीक्वल से और मुझ से उम्मीदे जादा होने लगी है। तो दोस्तो इसलिए चाइगर ने कहा कि स्क्रिप्ट में काफी चेंजिस करने पर रहे हैं और उसे भव्य बनाने के लिए अच्छे अच्छे लोकेशन की तलाश की जा रही है। लेकिन आपको बताना चाहेंगे कि अभी फिल्मेकर्स ने इस बात कखुलासा नहीं किया है। पर फिल्मी गलियारो में चर्चा है कि इस फिल्म से अक्शे कुमार को जोड़ा जा सकता है। वैसे अक्शे कुमार के सितारे अभी बुलंदियों पर है। दोस्तो बागी 3 की बात करें तो बागी 3 एक एक्शन ड्रामा लव स्टोरी है जिसमें हॉलिवुट के किसी एक्टर को लिया जाएगा क्योंकि स्टोरी की डिमांड ऐसी है वही दोस्तो फिल्म का बजट करीब 300 करोर रुपे रखा गया है बागी 3 के नए पोस्टर के साथ रिलीज डेट की घोशना भी कर दी गई है और फिल्म 6 मार्श 2020 को रिलीज की जाएगी और फिल्म का निर्देशन करेंगे एहमद खान वही दोस्तो आपको बता दें कि टाइगर करन जोहर की फिल्म स्टूडेंट आफ दा इयर टू की शूटिंग पूरी कर चुके है और इसमें टाइगर के साथ अनन्या पांडे और तारा सुतारिया नजर आएगी और ये फिल्म 10 माई 2019 को रिलीज की जाएगी वैसे दोस्तो अभी टाइगर शौफ यसराज की सूपर बिग बजट एक्शन फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं जिसमें रितिक रोशन और वानी का पूर नजर आएगे और ये फिल्म 2 अक्टूबर 2019 को रिलीज की जाएगी वही दोस्तो आपको बता दे कि ये भी माना जा रहा है कि टाइगर की आने वाली सबी फिल्मों से बॉलिवुट को करीब 2000 करोड का फाइदा होने वाला है टाइगर स्राब के फिल्म बागी 3 बॉक्स ओफिस पर कितने करोड का बिजनिस करेंगी आखिर क्या कारण है कि सलमान खान के फिल्म बागी से बागी 3 की तुलना की जा रही हरो दोस्तों आपका स्वागत है बॉलिवुट के गलियारे में सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दू कि जो टाइगर स्राब की बागी बनी थी वो एक प्रकार से सलमान खान के फिल्म बागी का रिमेक थी और वो फिल्म बॉक्स आफिस पर उतना धमाल नहीं मचा पाई थी लेकिन सलमान खान का एंग्री यंग मैन वाला जो करेक्टर था वो काफी लोगों के बीच लोग प्रिये हुआ था और इसी फिल्म का रिमेक जो है टाइगर स्राब ने करवाया था जिसमें उन्होंने कमाल कावने किया था और जो बॉक्स आफिस पर सपल साबित हुई थी आखिर क्या कारण है कि टाइगर स्राब की तुलना आज कल कुछ लोग सल्मान खान से कर रहे हैं मेरा तो सिर्फ इतना ही मानना है कि सल्मान खान की तुलना टाइगर स्राब से नहीं करनी चाहिए क्योंकि सल्मान खान की एक अलग सैली है और टाइगर स्राब की एक अलग सैली है जहां सल्मान खान एक आइकोनिक करेक्टर है एक प्रकार से एक ideal character है, उनका समाज में एक प्रकार से दमंगई है, एक प्रकार से समाज में उन्हें लोगों का actor कहा जाता है, वहीं Tiger Swamp भी सलमान खान से कुछ कम नहीं है, क्योंकि Tiger Swamp नाच सकते हैं, बोल सकते हैं, और अभिने कर सकते हैं, एक प्रकार से कहा जा सकता है कि Bollywood को Tiger Swamp के पहनेता मिला है और टाइगर स्राब की इस फिल्म यानि की बागी थिरी के लिए अक्षे कुमार से बात की गई वह कमाल की बात है कि अगर बागी थिरी से अक्षे कुमार जुड़ते हैं तो यह फिल्म जरूर भारत की सबसे बड़ी action film बन जाएगी क्योंकि action करने में हमारे अक्षे कुमार का कोई जवाब ही नहीं उनकी खिलाडी स्रीज की कोई भी film उठा कर आप देख लिए अक्षे कुमार ने ला जवाब action किया है अब जब बागी थिरी में अक्षे कुमार अभने करेंगे तो बागी थिरी जो है और भी बड़ी फ्रेंचाइजी बन जाएगी क्योंकि मेकर्स इसे और भी बढ़ा बनाना चाहते हैं और बढ़ा बनाने के लिए किसी बड़े स्टार को तो लाना ही पड़ेगा तो अक्षे कुमार जो है इसके लिए सबसे परफेक्ट है लेकिन अभी फिल्मी गल्यारों में एक और हल्चल मची हुई है कि टाइगरस आप चाहते हैं कि अगर इस फिल्म से अजेज देवगन जुड जाए अब भाईया जो आँखों से अभने करने वाला इंसान इस फिल्म से जुड़ेगा तो ये फिल्म भारत की सबसे बड़ी फिल्म बन जाएगी मैं तो ये कहता हूँ कि इस फिल्म में अक्षे कुमार और अजेदेगन दोनों को साथ में रख लो फिर देखो कि ये फिल्म कितनी बड़ी होती है वैसे ये फिल्म बाक्स आफिस पर 40 से 50 करोण का बिजनेस पहले दिन कर सकती है एक प्रकार से ये कहा जा सकता है कि ये फिल्म 300 करोणी फिल्म होगी और तो और ये फिल्म 500 करोण तक का भी बिजनेस कर सकती है जहानी है वो अपने आप में लाजबाब है लेकिन मेरी बात मुझे इसमें एक बात समझ में नहीं आ रही है कि आखिर कार इस फिल्म के साथ सल्मान खान को क्यों जोड़ा जा रहा है माना कि सल्मान खान के फिल्म बागी का रिमेक थी बागी लेकिन सल्मान खान कहीं और तो टाइगर स्राब एक उभरता हुआ अबनेता है एक उभरता हुआ सितारा है तो दोस्तों आप लोगों से एक गुजारिस है खास करके इस मीडिया से कि टाइगर स्राब की तुलना आप सलमान खान से ना करें क्योंकि सलमान खान की दिसा अलग है और टाइगर स्राब की दिसा अलग है, दोनों नदी के दो किनारे हो सकते हैं, जो दोनों साथ चल सकते हैं, लेकिन दोनों का मिलन कभी री हो सकता है, दोनों एक दूसरे से टकराएंगे, लेकिन दोनों में दोस्ती बरकरार रहेगी, क्योंकि टाइगर स्राप सलमान खान की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, यही तो वज़ा है कि टाइगर स्राफ का कहना है कि कभी भी वो सलमान खान की फिल्म के सामने अपने फिल्म नहीं उतारेगी बागी सिरीज में एक बार फिल्म श्रदा कपूर की एंट्री हो चुकी है खबर है कि बागी 3 के लिए साजित नाडिया वाला ने टाइगर शौफ के अपोजिट सारा अली खान को अप्रोच किया था लेकिन सारा अपने रोल से फिल्म में खुश नहीं थी और इसी लिए उन्होंने फिल्म छोड़ दी और एक बार फिर से फिल्म आ गिरी श्रदा कपूर की जोली में टाइगर शौफ और श्रदा कपूर बागी सीरीज की पहली फिल्म में दिखाई दिये थे और दोनों की जोड़ी को दर्शकों ने काफी पसंद भी किया था फिल्म में श्रदा कपूर काफी एक्शन करती नजर आई थी लेकिन उन्हें याद रखा गया था उनके गाने याने की चमचम के लिए अब एक बार फिर से फैंस उन्हें और टाइगर को एक साथ देखने के लिए काफी उतसाहित हैं आपको बता दे कि बागी 3 6 मार्श 2020 को रिलीज हो रही है फिल्म का एक पोस्टर और एलान पहले ही किया जा चुका है और फिल्म की तैयारी भी तेजी से चल रही है श्रद्ध कपूर ने फिल्म के बारे में बात करते हुए कहा कि इस बार की स्क्रिप्ट बहुत ही अच्छी है और मैं एक बार फिर इस फ्रेंचाइजी में वापस आकर बेहत खुश हूँ गौर तलब है कि बागी 2016 में रिलीज हुई थी और इसके बाद 2018 में बागी 2 रिलीज हुई और अब 6 मार्च 2020 को फिल्म का तीसरा इंस्टॉल्मेंट दर्शकों के सामने होगा दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं बागी फिल्म में श्रद्धा ने काफी धमाल मचाया था और दोनों की जोड़ी को भी दर्शकों ने पूरे नमबर दिये और सबको उमीद भी थी कि बागी 2 की हिरोईन भी श्रद्धा ही होंगी लेकिन बागी 2 में रियल लाइफ कपल टाइगर शौफ के साथ दिशा पटानी की एंट्री हुई और अब जाहिर से बात है कि इस जोड़ी को टाइगर श्रद्धा से ज्यादा प्यार मिलना ही था और इतना ही नहीं सबको उमीद थी कि बागी 3 में भी दिशा ही होंगी तो वहीं अब बागी 3 में एक बार फिर श्रद्धा कपूर की वापसे हो चुकी है फिल्म की तैयारी भी तेजी से चल रही है और माना जा रहा है कि फिल्म एक्शन और कहानी के स्तर पर पिछली दोनों फिल्मों से ज्यादा बड़ी होगी दोस्तों वहीं टाइगर और श्रद्धा की बागी जो की 37 करोड के बजट पर बनी थी और इसने वर्लड वाइड 127 करोड की कमाई की और फिल्म बॉक्स ओफिस पर सूपर हिट रही थी वहीं बागी के विलन थे साउथ के सूपरस्टार सुधीर बाबू और फैंस ने उनका बॉलिवुड में बाहें फैला कर सुवागत किया था और अब देखते हैं कि बागी 3 में कौन विलन होता है तो वहीं बागी 2 के साथ अब टाइगर शौफ सबसे सफल एक्शन हीरो बन चुके हैं फिल्म ने 25 करोड की ओपनिंग के साथ सब को चौका दिया था और इसी के साथ टाइगर दिशा की जोडी ने कई बड़े एक्टर्स को पठखनी दी थी बागी 2 का बजट था 69 करोड और फिल्म ने वर्डवाइट 500 करोड से जादा की कमाई की थी और इसी के साथ टाइगर शौफ अपनी जनरेशन के सबसे सफल एक्शन हीरो बन चुके हैं श्रद्धा की बात करें तो श्रद्धा कपूर के पास बेहत अच्छी फिल्मों का पिटारा है एक तरफ वो दंगल फेम डिरेक्टर नितेश तीवारी की फिल्म छिचोरे में श्रशान सिंग राजपूत के अपॉजिट दिखाई देंगी तो साइना नहवाल की बायोपिक में भी वो नजर आने वाली है वही अब वो वरुन धवन के अपॉजिट रैमो डिसूजा की स्ट्रीट डांसर का भी हिस्सा है तो वहीं साउथ में भी धमाका होने वाला है जी हाँ श्रधा कपूर इस साल प्रभास की साहों के साथ भी एक्शन धमाका करने वाली है और जिस फिल्म में वो प्रभास के साथ रोमांस करती नजर आएंगी और दोस्तों ये तो तै है कि मार्च 2020 में टाइगर श्रॉफ एक बार फिर से एक्शन धमाका करने वाले हैं लेकिन देखना ये है कि बागी 3 में दर्शकों को और क्या-क्या देखने को मिलेगा तो सब बॉलिवुड में जब भी एक्शन, स्टंट और डांस की बात आती है तो सबसे पहले टाइगर शॉफ का नाम सामने आता है क्योंकि जब से उन्होंने बॉलिवुड में कदम रखा है तब से उन्होंने अपने stunt scene, action scenes और अपने dance moves से सभी fans को बेहर इंपरेस किया है और आज उनके industry में बहुत सारे fans है तो वहीं आपको बता दे कि इन दिनों Tiger Shop बागी 3 की shooting में busy है और इस film के एक action video उनका एक action video viral हुआ है जो Instagram, Twitter और सभी social sites पर जम कर viral हो रहा है वहीं आपको बता दे कि इस film के लिए श्रदा कपूर को final कर लिया रहा है श्रदा कपूर को आपने फिल्म बागी में देखा होगा जिसके बाद बागी 2 में दिशा पटानी नज़र आई और उनकी acting की भी काफी जम कर तारिफ ही गई थी लेकिन बागी 3 का विस्सा बनने जा रही है श्रदा कपूर तो वहीं दोस्तों इस फिल्म को भी निर्देशिक करने वाले हैं निर्देशक एहमद खान और श्रदा कपूर से उम्मीद की जा रही है कि वो इस फिल्म में अपना जमकर action दिखाने वाली है और उनसे उम्मीदे भी काफी बढ़ चुकी है वहीं आपको बताना चाहेंगे कि बागी और बागी 2 से भी बड़ा बजट होने वाला है बागी 3 का और इसमें और भी जादा बहतरी ने अक्शन स्टन्ट आपको देखने को मिलेगे और एक ये भी वज़ए है कि फिल्म से उम्मीदे जादा की जा रही है In fact, उनके फैंस यानि कि टाइगर शॉफ के फैंस ने फिल्म रिलीज होने से पहले इसको ब्लॉक बस्टर साबित कर दिया है और उम्मीद की जा रही है कि ये फिल्म एक हजार करोड का दमदार कलेक्शन कर लेगी वहीं आपको बता दे कि इमरान हाश्मी के बाद बॉलिवूड में एक ऐसा हीरो आ गया है जो फिल्म में किसिंग सीन ना होने के बवजूद हीरोईन को किस कर देता है दर असल मैं आपको बताना चाहूंगी कि फ्लाइंग जट मूवी के दौरान इस फिल्म का एक सूपर हिट गाना आया था बीट पे बूटी आपको तो याद ही होगा जिस फिल्म में टाइगर शॉफ ने जैकलीन को किस किया था इस गाने के दौरान लेकिन रेम और डिसुजा चाहते थे कि इस गाने के दौरान वो डांस करते वक्त थोड़ा सा क्लोज आए लेकिन उन्होंने बोला था कि अगर किस की जरूरत हो तो वो किस कर सकते हैं लेकिन जब दोनों ही एक्टर आपस में नजदीक आये तो उन्होंने किस कर दिया से इंतिसार कर रहे हैं निर्माताओ ने बागी 3 की घोषना के साथ साथ इस बात की अनॉंसमेंट भी की थी कि इस बार फिल्म के नए पार्ट में पहले से भी जादा जबर दस्त एक्शन सीन्स देखने को मिलेंगे और जिसके बाद फैंस के बीच काफी एक्साइटमेंट बनी हुई है दोस्तों आपको बता दे कि इस साल रिलीज हुई टाइगर शौफ की फिल्म बागी 2 ने बॉक्स ओफिस पर खुब धमाल मचाया था और पहले दिन ही 25 करोड का कारोबार करके एहमद खान दुआरा निर्देशित इस फिल्म ने कई रिकॉर्ड को तहस नहस कर दिया था जिसके बाद फिल्म के मेकर्स ने फिल्म के तीसरे पार्ट की घोशना कर दी थी और आपको बता दे कि साजित ने बागी 3 को लेकर घोशना तक की थी जब बागी 2 रिलीज भी नहीं हुई थी और सिर्फ फिल्म का ट्रेलर आने वाला था हाल ही में फिल्म के नर्जेशक एहमद खान ने बागी 3 ओफीशल रिलीज डेट अनाउंस कर दी है और फिल्म को दर्शकों के सामने 2020 में लाने का फैसला किया है और जिसके बाद अब बागी 3 छे मार्श 2020 में रिलीज होगी साथ ही फिल्म के मेकर्स ने हाल ही में फेस्बुक पर फिल्म का फर्स पोस्टर जारी करते हुए कैप्शन में लिखा है कि छे तीन दो हजार बीस आपको बता दे कि दोस्तो पोस्टर के साथ ही फिल्म में टाइगर का फर्स लुक भी रिवील किया गया है जिसके बाद फैंस अपनी एकसाइटमेंट को वया नहीं कर पा रहे हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि फिल्म के इस तीसरे पार्ट में एक बड़े स्टार की एंट्री होने वाली है और दोस्तो ये सूपर स्टार और कोई नहीं बलकि खिलाडियों के खिलाडी हमारे अक्षे कुमार है और आपको बता दे कि काफी समय से ऐसी खबरे आ रही थी कि फिल्म में बॉलीवुड के खिलाडी यानि कि अक्षे कुमार नजर आ सकते हैं और अब ये बात सही साबित होने जा रही है जिसके बाद दोस्तो अक्षे और टाइगर साथ में मिलकर दुश्मनों के छक्के छुडाते नजर आएंगे हाल ही में अक्षे कुमार फिल्म 2.0 में नजर आ चुके हैं जिसके बाद अब अक्षे की फैन फॉलोइंग्स काफी बढ़ गई है और बताया जा रहा था कि काफी समय से अक्षे को इस बात के लिए मनाया जा रहा है कि वो टाइगर के साथ बागी 3 करें मेकर्स का कहना था कि यदि अक्षे इस फिल्म को करने से मना कर देते हैं तो वो किसी और स्टार को फिल्म के लिए अप्रोच करेंगे आपको बता दे दोस्तों कि अक्षे और साजिद नाडिया वाला काफी लंबे समय से अच्छे दोस रहे हैं अक्षे पहले भी साजिद के साथ फिल्म हाउसपुल के तीनों पार्ट्स में काम कर चुके हैं जिसके रहते अक्षे इस फिल्म को करने के लिए मान गए लेकिन दोस्तों अक्षे चाहते हैं कि उनका रोल भी फिल्म में ट्राइगर की तरह ही दमदार हो और इसी वज़े से स्क्रिप्ट पर फिर से काम किया जा रहा है और जिसका मतलब तो ये है कि ये दो एक्षन हीरो इस फिल्म में एक साथ धमाके पर धमाके करते नजर आएंगे बताया जा रहा है कि बागी 3 की शूटिंग दिसंबर 2018 से ही शुरू होने वाली है और फिल्म का निर्देशन भी एहमद खान ही करने जा रहे है और टाइगर श्रोफी फिल्म का हिस्सा होंगे और उनके साथ फिल्म में सैफ अली खान की बेटी सारा अली खान नजर आएंगी दोस्तों काफी समय से ऐसी खबरे आ रही थी कि मेकर्स फिल्म के लिए सारा अली खान और जानवी कपूर के बीच काफी कन्फ्यूज थे वो इस फिल्म में किस एक्टरस को ले इस बात को लेकर हुए एक लंबे घमासान के बाद मेकर्स ने सारा को फिल्म के लिए फाइनल कर लिया जिसके बाद दोस्तों अब बागी 3 में टाइगर श्रॉफ के साथ सारा अली खान रोमांस करती नजर आएंगी हाल ही में सारा फिल्म के दारनात में शुशान सिंग राजपूत के साथ नजर आ चुकी है और फैंस ने इस नई जोड़ी को खुब पसंद भी किया है आपको बता दे कि फिल्म बागी 2 फिल्म बागी की अगली कड़ी थी और इस फिल्म में श्रद्ध कपूर और टाइगर श्रॉफ की एहम भूमिका थी जिसके बाद बागी 2 बनी और उसमें टाइगर श्रॉफ और दिशा पटानी की एहम भूमिका थी बागी 2 इस साल 30 मार्च को रिलीज हुई थी बागी 2 में बागी के मुकाबले एक्शन और थ्रिल बेहत जादा था दोनों ही फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर खूब धमाल मचाया था जिसके बाद फैंस बागी 3 का लंबे समय से इंतजार कर रहे थे और अब ये इंतजार जल्द ही खत्म होने वाला है क्योंकि फिल्म के मेकर्स ने फिल्म की रिलीज डेट अनाउंस जो कर दी है और अगर बात करें टाइगर शॉफ की तो वो फिल्हाल करन जुहर की फिल्म Student of the Year 2 की शूटिंग में बिजी है और फिल्म में टाइगर के साथ अनन्या पांटे और तारा सुतारिया लीड रोल में नजर आएंगी आपको बता दे कि ये फिल्म 10 मई 2019 में रिलीज होने वाली है और अगर बात करें सारा की तो वो फिल्हाल फिल्म सिंभा के प्रोमोšन में बिजी है और फिल्म में सारा के साथ जनवीर सिंग और सानु सूध मुख्य भुमिका में है और फिल्म 28 दिसंबर को देश भर के सिनेमा घरों में रिलीज होने को तयार है तो दोस्तों आप फिल्म को लेकर कितना एकसाइटेड है अपना जवाब मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दे टाइगर स्राप ने भले ही बागितरी के लिए ट्रेनिंग शुरू कर दी है लेकिन सूत्रों की माने तो निर्माता अभे भी फिल्म के अमनेतरी की भूंका के लिए एक नए चेहरे की तलाफ में पिछले दो पार्ट में स्रधा कपूर और दिशा पटानी नजर आ चुकी है टाइगर स्राप अपनी बेहत मुस्किल ट्रेनिंग में कई तरह के स्टन्ट सीख रहे हैं और प्रेक्टिस कर रहे हैं सुत्रों के अनुसार फिल्म के निर्माताओं की भारत और विदिशों से स्टन्ट बिशेशों गोव सहित बिशेश रियल्सल सेशन करने की योजना है बागी टुई साल सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से है इसलिए तीसरे भाग से प्रसंसवों की उमीद दूना बढ़ जाती है बागी तरी के प्रस्चण में यम सिस्टीन, 84 और राकेट लांचर जैसे हतियारों का उपयोग सीखना सामिल है स्क्रिप लगभग तयार है, एहमेद खान द्वारा निदेशित इस फिल्म में एक्षन और ड्रामे की भरमार होगी साथ ही टाइगर विविन आवतार में नजर आएंगे सूत्रों ने बताया कि ऐसा लग रहा है कि निर्माता साजिद नाडियाड वाला को फिल्म के लिए जानी मानी अबनेत्रियों द्वारा अप्रोज किया जा रहा है हाला कि निर्माताओं ने ये अभीत्ते नहीं किया है कि वे फिल्म के लिए किसी नए चेहरे का चैन करेंगे या फिर कोई जाना माना नाम फिल्म में टाइगर के अपोजी नजर आएगा देश भर में करवाचाओत के तेवहार को जोर सोर से मनाया जा रहा है साधी सुदा महिलाओं के लिए ये ये तेवहार बेहत खास है कार्तिक मा के क्रिश पंच की चत्रूर्ती को सुब महुर्थ पर करवाचाओत मनाया जाता है जो इस बार 27 अक्टूबर को है इस दिन महिलाए पूरे दिन उपवास रखती है और साम को पूजन करने के बाद चांद और पती को मेंसे देखने के बाद जल ग्रहन करती है वैसे बॉलिवुड में ऐसी कई फिल्मे हैं जिसमें करवाचाओत को धूम धाम से मनाया गया है करवाचाओत के मौके पर कुछ ऐसे गावनों का मैं जिक्र करने जा रहा हूँ जिसे लोग अक्सर गुन गुनाते हैं दिल वाले दुरहनिया ले जाएंगे में साल 1995 में आई बॉलिवुड की एवर गिन रोमांटिक फिल्म दिल वाले दुरहनिया ले जाएंगे में करवाच चाओत सिकंस तो आपको याद ही होगा फिल्म में दिखाये जाता है कि काजोल ये बृत अपने होने वाले पती परमी सेटी के लिए रखती है लेकिन असल में वो चोरी छिपे अपने प्रेमी शारुप खान के लिए निर्जला ब्रत रखती है काजोल इस ब्रत को रखने के दारान बहोस होने का नाटक करती है उसी प्रेमी के हाथों पानी पीती है जिससे वो साधी करना चाहती है ब्रत की पूजा के बाद राज और सिम्रन दोनों एक दूसरे को बड़े प्यार से खाना खिलाते हैं बागवान में करवाच चौथ साल 2003 में आई बागवान का करवाच चौथ रोमांटिक से कहीं ज़्यादा दर्सों को इमोशनल कर देता है अमिताब बच्चन और हेमा मालनी पर फिल्माए गई सिक्वेंस में दोनों एक दूसरे से दूर अलग लग सहरों में ब्रत रखते हैं निकलने पर हेमा अमिताब को फोन कर अपना ब्रत पूरा करती है इस सीन में खुद अमिताब भी हेमा के लिए ब्रत रखते हैं और तब तक पानी नहीं पीते जब तक चान नहीं निकल आता जब हेमा को पदा चलता है कि अमताब के पास खाने के लिए कुछ नहीं है तो वो अपनी भरी थाली छोड़ चली जाती है हम दिल देजुके सनम में करवा चौत 1999 में आई सलमान खान और एसोरिया राय के अधूरी प्रेम की कहानी में करवा चौत के ब्रत को बड़े दिल्चस्प अंदाज में दिखाया गया है अगर हम इस फिल्म में करवा चौत के ब्रत की बात करें तो संजे लीला भंसाली ने जिस खुबसूर्ती से चान छुपा बादल में गाने को फिल्माया है वो आज भी पूला नहीं जा सकता है इस गाने में सलमान चान से जल्दी नहीं निकलने को बोल रहे है ताकि उनकी प्रेमका उन्हें छोड़ कर ना चली जाए साल 2001 में आई मल्टी स्टारर फिल्म कभी कुसी कभी गम में करवाचोत को बड़े ही भब अंदाज में फिल्माया गया था इस सीन में तीन फिल्मी जोनिया ब्रत रखती है ब्रत के साथ साथ बोले चूडिया गाने में श्टार छूमते भी दिखते है इस्क बिस्क में करवाचोत 2003 में रिलीज फिल्म इश्क बिस्क में अमिर्ता राओ अपने प्यार साहिद कपूर के खातिर करवाचोत का ब्रत रखती बिना साधी किये और किसी को बिना बताए अमिर्ता यानि की पायल अपने प्यार साहिद यानि की राजीव के लिए नरजला ब्रत करती है सब की नजरों से बच कर साहिद उनका ब्रत तोडने उनके कमरे में आते हैं इस स्क्वेंस को बेहत खुबसूरती से परदे पर उतारा गया है अब हम बात करते हैं कि बागी टू की कहानी क्या है जब बात दिल और दिमाग के बीच फंसी हो तो हमेशा दिल की सुनो फिल्म बागी टू का नायक कैप्टन रणवेर प्रताप सिंग उर्फ रॉनी यानि कि टाइगर स्राप भी कुछ ऐसा ही करता है रॉनी और नेहा नेहा यानि कि दिसा पटानी कालेज में साथ पढ़ते हैं और एक दूसरे को प्यार करते हैं लेकिन नेहा के पिता रॉनी को पसंद नहीं करते हैं रॉनी और नेहा भाग कर साधी करने जाते हैं लेकिन फिर कुछ ऐसा होता है कि नेहा और रॉनी अलग हो जाते हैं और नेहा की किसी और से साधी हो जाती है वहीं रॉनी आर्मी में कमंडो बन जाता है चार साल बात नेहा राणी से अपनी किनैप हुई बेटी के बारे में मदद मागती है राणी को नेहा के देवर सनी यानि की प्रतीक बपर पर शक्त है लेकिन नेहा का पती शेखर यानि की दर्शन कुमार राणी को बताता है कि उनकी कोई बेटी थी ही नहीं इस तरह चीजे काफी उलज जाते हैं। आखिर रौनी इस मिस्ट्री को सुलजाने में काम्याब पुपाता है या नहीं। इस फिल्म का क्लाइबेक्स है। अपने फिल्मी केरियर की दूसरी फिल्म बागी से सौकरों कलम में एंट्री करके टाइगर स्राब ने दिखा दिया था कि वो लंबी रेस के घुड़े है। फिल्म के निर्माताओं ने उसी वक बागी का श्रिक्वल अनौन्स कर दिया था। वहीं अब बागी 2 की रिलीज से पहले बागी 3 एनौन्स हो गई है। बागी 2 तेल्गू फिल्म छडम की रिमेक है। टाइगर स्राब के एक्षन का दर्सकों में कितना क्रेज है इसकी गवाहिस सुबा सुबा का हाउसपुल सू दे रहा था। देश भर में 3.5 हजार स्क्रीन पर रिलीज हुई बागी 2 ताइगर स्राब की सबसे बड़ी रिलीज है। लाइफ कपल टाइगर और दिसा की जोड़ी आन स्क्रीन काफी जमी है। खास कर उनकी पर्सनल केमिस्ट्री बेहतर होने की वज़ा से स्क्रीन पर ये कपल खुब जमा है। हाला कि दिसा और बेहतर कर सकते है। नहीं खुद टाइगर ने अपने फैंस को हैरान कर देने वाले धेरो आक्शन सीन किये हैं। जो कि सिनेमा घरों में फैंस को सीटिया बजाने के लिए मजबूर्त कर देते हैं। वो वन मैन आर्मी की रोल के अंदाज में फपते हैं। अपने एक टॉर्चर सीर में टाइगर पूरी तरह बिना कपड़ों के नजर आये हैं। उन्होंने फिल्म के लिए खास तोर पर हॉंग कांग में मार्सल आर्की ट्रेनिंग ली है। फिल्म का फर्स्ट आप आपको बांध कर रखता है लेकिन सेगेंड हाफ में डारेक्टर अहमात कान फिल्म को सफल नहीं बना पाए। और आकरी आदे घंटे में टाइगर के बेतरीर एक्शन स्टीन्स के बावजूत कहाने के लेवल पर फिल्म पट्री से उतर जाती है। प्रतीक बबर ने बिलन के रोल से बड़े परदे पर वापसी की है। ये बात और है कि इस कहाने का असली रावण कोई और निकलता है। दियाजी के रोल में मनोज बाच पही हमेशा की तरह जमे हैं। वहीं यस्वी के रोल में ररदीप हुड़ा ने भी बढ़िया एक्टिंग की है। दीपक डोब्रियाल ने भी अपने उश्मान लगणा के रोल को बाखो भी निभाया। फिल्म की सूटिंग मनाली, थाइले सीन वाले फिल्मों के शौकीन है तो टाइगर स्राप आपको कतई निरास नहीं करेंगे। टाइगर स्राप के वन लाइनर डायलाग, जो ये तेरा टॉर्चर है, वो मेरा वार्म अफ है। इस लाए में उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा और तुमारा कुछ बचेगा नहीं अमताब बच्चन एक ही घर में रहने लगे हैं, तो वो चाय की चुस्किया लेते हुए किस बारे में बात करें। जाहिर है उनके जिक्ण में आमिर के बेटे आजाद और अराध्या का नाम जरूर आएगा, चुकि दोनों ही एक ही स्कूल में पढ़ते हैं। अब आप सोच है कि उन्होंने इस सारी बाते मजाक में कहिए, अमिताब के सो केवी से में, कौन बनेगा करोणपती में। इस चाहत के पीछे का पूरा माजरा दरसल ये है कि आमिर खान लंबे अर्से के बाद कौन बनेगा करोणपती का हिस्सा बने हैं। पान सालों के बाद वो इस सो का फिर से हिस्सा बने हैं। आमिर खान ने ट्विटर पर एक तस्वीर सेयर की है, जिसमें वो अमिताब के साथ नज़ा आ रहे हैं। और उन्होंने इस तस्वीर के साथ ये बाद भी सेयर की है कि उन्होंने इस सो की सूटिंग के दौरान अमिताब से कई सारे रिकेस्ट की औ लेकिन आमिर ने अब तक इसकी जानकाई नहीं दी थी, हमें अपने तरब से आमिताब को क्या करने को कहा। शो में आमिर खान ने अमिताब के फिर्म नमा खलाल का एक संबाद दोराया, तो वहीं आमिताब बच्चन से आमिर ने धूम तरीका एक संबाद सुनाने को कहा। वो गरीब है आमिर खान ने कहा है कि उनकी फिल्म की रिलीस के पहले वो नर्मस रहते हैं ऐसे में वो चाहते हैं कि अमताब के घर चले जाएं ताकि वहां जाकर वो खुद को सांध रख पाएं और अमताब बच्चन के साथ भी वक्त बिता पाएं दो सो करोर से जादा के कमाई करने वाली बागी टू ने काफी लोग प्रेता हासिल की प्रिटेक्स से लेकर आम जंता को ये फिल्म बेहत पसंदागी बागी टू का भी खुमार लोगों के सिर्च से उतरा भी नहीं था कि फिल्म के मेकर्स ने इस फ्रेंचाइजी की तीसरे फ जाए फिल्म मिर्माता इस फिल्म को बागी टू से भी अलग लेवर पर ले जाना चाहते हैं इसी के चलते एक्षे कुमार का नाम सामने आ रहा है बागी टू के टेलर लांच के दौरान ही मेकर्स ने बागी तरी फिल्म की घोसा कर दी इस फिल्म में टाइगर्स राफ ही सरी की सूटिंग करने इसके लावा उनके फिल्म गोल्ड है बागी टू में टाइगर्स राफ के जवर जस्त एक्षे कुमार कापी इंप्रेस थे अक्षे ने सोसल मेडिया पर उनकी तुलना टोनी जा से कर डाली अच्छे कुमार ने लिखा था बॉली गुड को टोनी जा म माने मार्सल आर्ट एक्टर है टाइगर ने अक्षे कुमार के ट्विट का जवाब देते हुए लिखा आपकी इतारी बहुत माने रखती हैं लेकिन हमारे पहले एक्षन हीरो आप हैं हम जैसे लोगों को ऐसा असर देने के लिए धन्यवाद हैं ऐसे में बागी 3 में इन दो टाइगर और रितिक जल्द ही एक और एक्षन फिल्म में साथ काम करेंगे इसमें वाडी कपूर ही प्रभुव भूनका में फिल्म के सुटिंग अगस्य सुरू होगी ये फिल्म अगले साल गाधी जैंती पर रिलीज होगी टाइगर स्राप इंदनों अपनी नई फिल्म की सुटिंग में बेस्ट टाइगर साल 2012 में आई फिल्म इस्टूडेंट आफ दा इयर के पार्ट टू की सुटिंग कर रहे हाली में इस फिल्म के पहले सुटिंग की सुटिंग पूरी हुई है इस फिल्म में टाइगर के साता नन्या पांडे और तारा सुतारिया नजर आएं साजिद ने एक event के दारान कहा था कि वो इन दिनों इस फिल्म के लिए heroine की तलास में और जल्द ही वो इस फिल्म की heroine के नाम की घोस्रा करेंगी अगर बागी 3 में अक्षे कुमार होते हैं तो बागी 3 को अपार सफलता मिल सकती हैं और फिल्म के निर्माता इस project को और बड़ बनाना चाहते हैं वैसे भी हमारे बॉले बुड में वो सबसे जादा फिट सुपरिस्टार हैं अगर हम अक्षे कुमार की बात करें तो 90 के दसक में हिट action फिल्मों जैसे खिलाडी मोहरा और सबसे बड़ा खिलाडी में अबने करने के कारण कुमार को बॉले बुड का action hero की संग्या दी जाती और वशेस्ता वो एक खिलाडी स्रहें के लिए जाने जाते, 1995 में अपनी शपल फिल्मों के साथ वो एक खिलाडी की तीसरी फिल्म सबसे बड़ा खिलाडी में अबने कि जो एक हिक थी, moment deserve रहें सबी और सब बात के वर्सने के सात चाजय फिल्म रितिक रोसन बॉलिवुड के ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने पहले फिल्म में ही बता दिया कि उनकी क्या पोटेंसियल है वो कितने लंबे रेस के घोड़े हैं और आज इतने साल के बाद जब उनके कैरियर को देखकर सही मायने में कहा जाएगा कि वो एक स्टार के तौर पर कम मजूबा नहीं था सालों बाद किसी एक्टर ने इतना तूफानी अंदाज में डेवु किया था कि बाकी स्टार्स उसी तूफान में उड़ गए और रितिक रोसन पूरे देश के फेवरिट बन गए रितिक का डांस उनकी सबसे बड़ी खासियत है जो बाकियों से उन्हें करें अलग बनाता एक्ट्रिसस में जो अस्थान ब्रोल्यवाड माधरिव्विवूड माधरिव इच्छित का है वही इस्थान तैलंड के मामले में रितिक रोसन का कहिना गलत होगा रेतिक में भी माधुर दिचित की तरह इतनी सारी खूबिया है जो एक अक्टर में होना ना मुंकिन है रेतिक के लुप को हॉलिविड के लेवल का माना जाता है उन्हें ग्रीक गॉड भी कहा जाता है रेतिक रोसन का इंटरनेशनल स्टाइल और लोग भी कुछ ऐसा है कि वो वर्ड वाइड अपने लुक की वज़ा से चर्शा में रहते हैं रेतिक रोसन अपने 16 साल के कैरियर में 25 से भी कम फिल्में किये हैं लेकिन अपनी हर फिल्म में वो पिछली फिल्मों से काफी अलग होते हैं वो फिल्म भी काफी सोर समझ कर चुनते हैं चाहे कहो ना प्यार है कोई मिल गया लच धूम टू जोधागवर या अब काविल को ही देख दीजिए रितिक रोसन स्टाइल में भी हर किसी से काफी आगे नजर आते हैं उन्हें एक बार नहीं कई बार बॉलिवुड बेस्ट स्टाइल आइकन का अवार्ड भी मिल चुका है रितिक रो रोसन ऐसा करने में काम्याब रखे कोई मिल गया के बाद रितिक रोसन के किर्षपाई रातो रात बढ़ गए बच्चे रितिक के जितने फैन हैं आज भी कोई मिल गया के आने के इतने सालों बाद है वो किसी स्टार का सपना ही हो सकता कोई मिल गया के बाद रितिक रोसन बच्चों के सुपर स्टार बन गए बॉलीबुर्ण में फिल्मों के सुरुवात करने वाले दादा साहब का आज 141 वा जिनम भी और इसकी पूर्व संधिया क आयोजित आवार्ड समाहरो में अक्षे कुमार को स्रेश्ट अबनेता और सोनम कपूरवा भूमी बनेगर को स्रेश्ट अबनेतरी के प्रोषकार से समानित किया गया दादा साहब फाल के फिल्म फाउंडेशन हर सालिस वसकार का आयोजन करता है आवार्ड जूरी ने फिल्म चुनी गई मनिशा को रहला मोस वस्टाइल एक्ष्ट चुनी गई तो टाकेश रोसन को लाइफ टाइम अचीवमेंट एवार्ड से नवाजा गया बेटरन आएक्टरस फईदा जलाल को सरफसती बाई दादा साहब फालके एवार्ड दिया गया भारतिये सिनेमा के पितामा कहे जाने वाले दादा साहब फालके ने ना केवल फिल्म इंडिस्ट्री की निव रख्थी बलकी बॉलिवुड को पहले हिंदी फिल्म भी दी इसे लोग आज ही याद करते हैं 19 साल के फिल्में सफर में दादा साहब फालके ने 120 फिल्में बनाई थी फिल्म इंडिस्ट्री में आज उनके नाम से मसूर सर्ब स्रेश पुरसकार से कलाकारों को सम्मानित किया जाता है अगर मेडिया खबरों की बात माने तो बागी तरी के फिल्मेकर स्रितिक रोसन को लेना चाहते हैं क्योंकि निर्माता के पास रितिक के लिहाज से भी एक स्क्रिप्ट थी इसमें केवल वहीं फिट आ सकते हैं और दूसरी स्क्रिप्ट के मताबिक अच्छे और ट्राइगर हाला कि जब इस फिल्म के आधकारी घोसरा होगी उस वक्त इसका पता चल जाएगा साजित का अभी इस मामले में कोई जवार नहीं आया वैसे अक्छे इस फिल्म के लिए हामी भरेंगे तो टाइगर और उनकी जोड़ी बॉक्स आफिस पर बड़ा रिकार्ड बना सकती है फिल्हाल तो कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप बागी थिरी में टाइगर के साथ अच्छे को देखना चाहते हैं या रेतिक रोशन को वो कौन सी चीज है जो हर नए फिल्मेकर को आज और अभी खरीतनी चाहिए यूटूब के आने के बाद बहुत सारे लोग मूवी बनाने में जुट चुके जिनमें सौट फिल्म्स और देव स्रीज बहुत बड़ा हिस्सा है पिछने चार सालों में यूटूब और नेट्फिक्स जैसी साइट्स की वज़ा से इंडिया में सौट फिल्म्स बनाने वालों की एक बार सी आ गई DJI Mavic Pro उन सब फिल्म मेकर्स के लिए नेक्स्ट लेबल है किसी भी फिल्म को प्रोफिशनल लुक देने के लिए ओपनिंग शॉट इस्टिबलेसिक शॉट और मोसल शॉट बहुत जोरी होते DJI Mavic Pro एक फिल्म मेकर को वो सब प्रोवाइड करता है यह एक ड्रोन कैमरा जिसमें 4K के क्वार्टी आयट 30 फ्रेंस पर सेकेंड में कैप्चर करने की छमता है इसके लावा इसकी बैटरी लाइफ 30 मेट की है और चार्ज कम होने पर भी इसकी इंटिलिजेंट बैटरी ड्रोन को अपने आप नीचे ले आती है हवा के अगेंस इसकी स्टेवेल्टी सबसे अच्छी है पर फिर भी इसे कैरी करना बहुत आसान है दोस्तो 2016 में एक फिल्म आई थी नाम था बागी फिल्म में लीट रोल में थे टाइगर शौफ और श्रद्धा कपूर ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर काफी हिट साबित हुई थी इसके चलते ही इस फिल्म का सीक्वल बनाया गया और नाम रखा गया बागी टू और बागी इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर दोस्तो तिर्पन करोड रुपेगा कलेक्शन किया था टाइगर शौफ की फिल्म बागी टू की रिलीज से पहले ही साजीद नागयाट वाला ने बागी 3 की घोशना कर दी थी आपको बता दें एहमद खान फिल्म के स्केट पर काम इस तुरफ की माने तो एहमद खान चाहते हैं कि बागी 3 के लिए टाइगर भारी हत्यारों के साथ ट्रेनिंग ले फिल्म के लिए रिचर्च करने के दोरान एहमद खान को ये जानकारी मिली कि सीरिया में काफी उंदा ट्रेनिंग कैम्स है लिहाजा नवंबर में टाइगर सीरिया जाकर हत्यारों को चलाने की ट्रेनिंग लेने वाले हैं जैसे की M16, 84 और रॉकेट लाँचर्स साजिट नाडियाट वाला ने कहा है कि अगले महिने उनकी फिल्म बागी 3 के एक्टरेस की घोशना कर दे जाएगी फिल्हाल फिल्म के स्कृट पर काम चल रहा है साथ ह कास्टिंग भी शुरू हो चुकी है सुत्रों की माने तो बागी 3 में दिशा पटानी को ही साइन किया जाएगा लेगिन जहां तक हमें याद है कि उन्होंने बागी 2 में सुसाइड कर लिया था और वो मर गई थी तो देखना ये दिल्चस्प होगा कि क्या फिल्म की स्टोर की शूटिंग में मतलब की स्टूडेंट ओफ द ये टू की जिसमें लीड रोल में है अनन्या पांडे तारा और टाइगर शौफ फिल्म के काफी हिस्से शूट हो चुके हैं स्टूडेंट ओफ दियर फिल्म रिलीज होगी 23 नवंबर को अब देखना ये होगा कि कि इतना रांच के दौरान ही मेकर्स ने बागी 3 फिल्म की घोश्रा कर दी थी इस फिल्म में टाइगर स्राफ भी बतौर लीड हीरो होंगे रिपोर्स के मताबिक बागी 3 में टाइगर के लामा एक और बड़ा एक्टर भी होगा बागी 2 ने दो हफ्तों में ही 250 क्रोन से ज़्यादा कर रहे हैं स्क्रिप्ट के अंसार टाइगर स्राफ के साथ एक और फिट एक्टर की दरकार है फिल्म के तीसरे इंस्टाल्मेंट को मेकर्स हॉलिवूड लेबर पर ले जाना चाहते हैं ऐसे में फिल्म को ग्रैंट बनाने में कोई कमी नहीं छोड़ना चाहते हैं फिलहाल अ अक्षे कुमार ने लिखा था, बॉली वोड को टौनी जा मिल गया है, टौनी जा जाने माने मार्सल आर्ट एक्टर है, टाइगर ने अक्षे कुमार के ट्उीट का जवाब देते हुए लिखा, आपकी तारी बहुत माने रखती है, लेकिन हमारे पहले एक्षन हीरो आप, हम जैसे लोगों को ऐसा आउसर देने के लिए धन्यवाद, ऐसे में बागी थिरी में इन दो एक्षन हीरो के जोड़ी देखने लाइफ होगी, ऐसे भी अपवा आ रही है कि इस फिल्म में रितिक रोसन भी हो सकते हैं, फिल्म के मेकर्स दो स्क्रिट पर विचार कर रहे हैं, एक स्क्रिट में जहां टाइगर और अक्षे एक साथ आ सकते हैं, वहीं दूसरी स्क्रिट के मताबिक सिर्फ रितिक रोसन ही इसके थर्ड पार्ट का हिस्सा होंगे, आपको बता दे कि टाइगर स्राफ रितिक रोसन को अपना गुरू मानते हैं, टाइगर और रितिक रोसन जल बलकि इसकी सफलता का एलाग भी अभी से कर दिया है। सांदार ओपनिंग के साथ इसने टाइगर स्राप के आलोज को को तो करारा जवाब दिया ही। इसके साथ ये भी सावित कर दिया कि इवा सितारे भी अच्छी फिल्म के साथ इतनी धमाकेदार ओपनिंग दे सकते हैं। और ये भी कि एक्षन फिल्मों का यूद अभी भी दीवाना है। वैसे बागी की सकसिस से इसके डारेटर अहमेद खान भी बेहत उसाहित है। हाला कि वो ये बात पहले भी कह चुके हैं कि बॉक्स ओफिस पर फिल्म अच्छा करेगी। और आप वो बागी 3 की तैयारी कर रहे हैं। अहमेद कहते हैं लोगों को बागी पसंद आई जिसलिए बागी 2 बनाई। इसमें कोई शक नहीं कि ये पहले फिल्म से बेतर है। पाबलिक डिवान पर अब बागी 3 बनाने जा रहा है। वैसे बागी 2 की सफलता को लेकर अहमेद खार ने एक और कारण बताया है। आम धारणा है कि किसी भी फ्रेंचाइजी की पहले फिल्म के मुकाबले बागी के पार्ट जादा हिट नहीं होते। लोगों में इस तरह की फ्रेंचाइजी को लेकर क्रेज खत्म हो जाता है। लेकिन एहमद इससे सहमत नहीं है। उनका कहना है किसने कहा लोगों का क्रेज खत्म हो जाता है। गोल माल के बाद उसके जितने भी पार्ट बने सभी पसंद किये गए। हेरा फेरी टूप पहले वाली से ज्यादा हिट रही एक स्टोरी फेंचाजी की फिल्में भी हिट रही तन्नू बेर्स, मन्नो, रिटर्न, सिंगाम, दबांग, हाउसपूल और धूम बेहिसाब फिल्में है जिनोंने पहले पार्ट की तुल्ना में अच्छी कमाई की है ये एक तरह का भ्रहम है और कुछ नहीं है बागी टू का एक गाना फिल्म से ज्यादा चर्चा में रहा वजाती माधुर दिच्छी ये गाना तेजाब में माधुर दिच्छी के आईकोनिक गाने एक दो तीन का रिमेक था गाने की रिमेक में जैकलीन की तुल्ना माधुरी से होना सभाविक थी जिसे लेकर जैकलीन को अलोचनाय भी छेलनी पड़ी लेकिन फिल्म के निर्देशक अहमद खान अब नेतरी के बचाओं में खड़े रहे उन्होंने कहा कि हमने कभी आलोचनाओं को गम हीरता से नहीं लिया जैकलीन ने गाने के साथ पूरा नयाय किया है बात ही खत्म होती निर्देशक एहमद खान का कहना है कि हमें पहले से पता था कि इस गाने के रिलीज होने पर माधुरी दिच्छित से इसकी तुलना होने समस्या यही है कि हम इंडियर्स हमेशा दूसरों से तुलना करने लगते हैं लेकिन हमें यह समझने की ज़रुवत है कि रिमेक कभी ओरिजन नहीं हो सकता तभी यह रिमेक है तेजाब में माधुरी दिच्छित के एक दो तीन गाने को कुरियोगराप कर चुकी सरोज खान के भी इस रिमेक से खुस नहीं होने के सवाल पर वो कहते हैं मुझे नहीं पता कि यह खबरे कहां से आ रहे है सरोज खान को यह गाना बहुत पसंद आया है उन्हें गाने में जैकलीन का डांस अच्छा लगा इसके आगे क्या कहो वैसे फिल्म की सफलता को लेकर अस्वस्त अहमद खान टाइगर सराप सरीकी नई पीड़ी के कलाकारों से खासे प्रभावित हैं वो कहते हैं एक समय था जब इंडिस्ट्री बच्चन और खान तिकड़ी तक सीमित थी लेकिन अब एक से एक बढ़कर एक प्रद्वासाली लोग इंडिस्ट्री में आ रहे हैं डांस, अच्छन, कमेडी इन तीनों बिधाओं में हमारे पास एंगेस्टर्स की पूरी फाउज है साहित कपोट, टाइगर स्राप, ररवेर सिंग, बरवन दवन, सिधात मरोतरा, आयुसमान खुराना, राश्कुमार राओ, कितने ही बेहतरीन कलाकार हैं जो हिंदी सिनेमा को नए उचाईयो तो ले जाएंगे रितिक रोसन ने भी टाइगर स्राप की बाई की है टाइगर तुमने कमाल कर दिया है मैं बॉलिवुड के एक्षन हीरो के साथ काम करने के लिए बेकरार हूँ तारीब करना तो लाजबी बनता ही क्योंकि रितिक रोसन को टाइगर स्राप अपना गुरू मानते है बरण दोन ने भी टाइगर स्राप की बहुत तारीब की है वैसे आज कर टाइगर स्राप एक और चीज के लिए सुर्खियों में है बॉलिवुड के कई स्टार इन दिनों अपना पारेंट्स होम छोड़ कर खुद के अपार्टमेंट खईद रहे बीते साल रणवीर कपोर भी कृष्णा राज छोड़ कर अपने खुद के घर में शिफ्ट हो गए थी इसी कड़ी में एक और नाम जुड़ गया है टाइगर स्राप ने 31 करोन 5 लाख रुपए का मुंबई के खार बेस्ट इलाके में रूस्तम जी पैरा माउंट में 3 फ्लेट बुक किये हैं इनमें से एक 9 मंजिल पर है जो 1500 वर्ट फिट में है बाकी 2 फ्लेट 21 मंजिल पर है जिनमें से एक 1900 वर्ट फिट पर है और दूसरा 200 वर्ट फिट में टाइगर ने 31 करोन 5 लाग रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है। टाइगर सराफ अपनी इमेज एक अच्छे एक्षन स्टार की बना रहे है। इवा दर्सक वा एक्षन के दिवाने उनकी फिल्मों को लेकर क्रेजी रहते हैं। टाइगर को अपनी इमेज और बागी टू के एक्षन बेश फिल्म होने का ये परड़ाम मिला कि ये फिल्म बाक्स ओफिस पर अपने घंडे गारने में सफल रही। वैसे बागी टू को वर्ड वाइट 4125 स्किन्स पर रिलीज किया गया था। भारत में बागी टू को साड़े 3000 ओवर सीज में 625 स्किन्स मिले। 75 क्रोण में बनी बागी टू को 45 देशों में रिलीज किया गया था। वैसे प्रडूसर साजित नाटिया वाला के साथ टाइगर स्राप की ये तीसरी फिल्म है। टाइगर स्राप ने अपने फिल्म हिरो पंथी के साथ ही ऐसास दिला दिया था कि डांस और एक्शन उनकी ताकत रहेंगे। और बागी टू को देखने के बाद भी ऐसा महसूस हुआ था। टाइगर स्राप ने बागी टू के लिए खास दोर पर हॉंग कॉंग में मार्सल आर्ट सीखा था। इसी वज़ा से बागी टू को साल की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म भी कहा जा रहा है। हाला कि सबसे बड़ी के लिए तो अभी साल के अंता का बजार रहेगा। लेकिन एक्शन जोरदार था। अगी टू फिल्म में टाइगर स्राप जब भी स्कीन पर दिखें। आप उनकी फिजिप की तारिक भी करेंगे। सायद फिल्म को लेकर क्रेज की एक वज़ा ये भी थी। यंग्राउट इस कारण से इस फिल्म को देखने ज्यादा थेटर में गई। फिल्म एक और वज़ा से आकर्सित करती है। वो है वन लाइनर्स डाइलाग। टाइगर स्राप की पहली फिल्म से उनका यूएसपी रहा है। कि वो अपनी फिल्म में वन लाइनर्स डाइलाग जरूर बोलते है। जो तेरा टॉर्चर है वो मेरा वार्म अप है। यही वज़ा है कि यंगेश्टर को कुछ अच्छी लाइन्स आम जिन्दगी में सुनने को मिल जाती है। वो ही सोसल मीडिया पर दिसा पटानी का भी क्रेश था। वो इस फिल्म को चर्चा में लाने की एक वज़ा था। इस स्क्रीन पर दिसा पटानी ने भी ठीक ठाक अभने किया। टाइगर और दिसा के रियल कमिस्टरी भी अच्छी है। और दिसा खुद इस बात को मान चुकी है कि टाइगर के साथ दोस्तिक वज़ा से उनसे रोमांस करना आसान था। हाला कि एक एक एक्सन फिल्म में हिरोईन को जितनी जगा मिलती है दिसा को भी उतने में ही बान दिया गया है। बागी टू को सपोर्टिंग कास्ट के लिए भी जाना जाता है। एक और रणदिर भुड़ा, मनोज बाचवी, दीपक डूबरियाल जैसे कलाकार बागी टू में नजर आते हैं। वहीं प्रतीक बबबर का बतोर बिलेट इस फिल्म के साथ कंबै खुरात। बागी टूरी की तूलना हॉलिवुड फिल्मों से इसलिए की जा रही है क्योंकि अभी बॉलिवुड में एक नई प्रमप्रा सुरू हो गई है। कर देखें तो यहां के निर्दिसक अपनी फिल्मों में action scene करने के लिए हौलिवुड के action director लिए जा रहे हैं। अब बॉलिवुड हौलिवुड की तर्ज पर फिल्मों का निर्मार करना शुरू कर दिया है। बाव बलि ने इस इस बात की पुष्टी कर दी थी कि हमारे देश की फिल्में आप हॉलिवूड की फिल्मों से पीछे नहीं है रजिनी कान की 2.0 इस बात की गवाह इसमें हॉलिवूड के टेक्निसियन बहुत सारे रखे गए और प्रभास के फिल्म सहों के लिए भी बाहर से टेक्निसियन को हा बना रहे हैं क्योंकि गाधी जैनती के कुछ द्धानतों को इस फिल्म में जड़ा दी गई है और फिल्म एक सांती का संदेज देती हुई नजर आति है टाइगर स्राप के साथ अच्छे कुमार हो सकते हैं क्योंकि रितिक रोसन ने तो एक फिल्म टाइगर स्राप के साथ साइन कर ली है इस फिल्म की तुलना बाव वली से की जा रही है क्योंकि बाव वली की तरह इसको भवे बनाया जा रहा है अभी से इस फिल्म को 500 क्रोणी फिल्म माना जाए तो दोस्तो 2016 में एक फिल्म आई थी नाम था बागी फिल्म में लीट रोल में थे टाइगर शॉफ और श्रद्धा कपूर ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर काफी हिट साबित हुई थी इसके चलते ही इस फिल्म का सीक्वल बनाया गया और नाम रखा गया बागी टू और बागी टू भी 2018 में पहले दिन सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी इस फिल्म को दर्शोगों से बहुत प्यार मिला फिल्म में लीट रोल में थे टाइगर शॉफ, दिशा पटानी, मनुझ बाजपाई, रंदीप हुड़ा, दर्शन कुमार, वीपक डोब्रियाल और प्रतीक बबबर इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर दो सब तिरपन करोड रुपे का कलेक्शन किया था टाइगर शॉफ की फिल्म, बागी 2 की रिलीज से पहले ही साजीद नाग्याट वाला ने बागी 3 की घोखशना कर दी थी आपको बता दें, एहमद खान फिल्म के स्क्रिट पर काम शुरू कर चुके हैं रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म के लिए टाइगर शॉफ सीरिया में जा कर ट्रेणिंग लेने वाले हैं फिल्म के कुछ हिसों की शूटिंग खाड़ी देशों में की जाएगी सुत्रक की माने तो एहमद खान चाहते हैं कि बागी 3 के लिए टाइगर भारी हत्यारों के साथ ट्रेनिंग ले फिल्म के लिए रिचर्च करने के दोरान एहमद खान को ये जानकारी मिली कि सीरिया में काफी उंदा ट्रेनिंग कैम्स है लिहाजा नवंबर में टाइगर सीरिया जाकर हत्यारों को चलाने की ट्रेनिंग लेने वाले हैं जैसे की M16, 84 और रॉकेट लाउंचर्स साजिन नाडियाड वाला ने कहा है कि अगले महिने उनकी फिल्म बागी 3 के एक्टरस की घोशना कर दे जाएगी फिल्हाल फिल्म के स्क्रिट पर काम चल रहा है साथ ही कास्टिंग भी शुरू हो चुकी है सुत्रों की माने तो बागी 3 में दिशा पटानी को ही साइन किया जाएगा लेगिन जहां तक हमें याद है कि उन्होंने बागी 2 में सुसाइड कर लिया था और वो मर गई थी तो देखना ये दिल्चस्प होगा कि क्या फिल्म की स्टोरी नहीं होगी या फिर उसी स्टोरी को आगे बढ़ाया जाएगा इस फिल्म के बजट का कयास लगाया जा रहा है कि इस फिल्म का बजट होगा लगभग देड़ सो से दो सो करोड का अभी टाइगर श्रॉफ बीजी है इंदी नोग सौटी टू की शूटिंग में पाईगी या नहीं हमारे टाइगर श्रॉफ क्या बात है उनमें कि अब उनके तुल्ना सल्मान खान अक्षे कुमार और रितिक रोशन से करी जा रही है कुछ तो बात होगी ना तो आईए अब हम उस कुछ बात को एक्स्प्लेन करते है तो दोस्तों बात ये है कि टाइगर कि आक्टिंग स्किल्स में उन्होंने बहुत काम किया है और उनका डान्स बहुत अच्छा है और हम ये चीज जानते हैं कि उन्होंने मार्शाल आज्स की ट्रेनिंग ले रखी है जिसके कारण उनको अपने आक्शन सीन्स करने में बहुत है तो दोस्तों कुछ श्रॉफ को जो टाइगर श्रॉफ के अलावा कोई कर ही नहीं सकता ड्यू-ड्यू आक्शन सीन्स तो दोस्तों ये थे कुछ रीजन्स जो अब कंपेर कर सकते हैं ताइगर श्रॉफ को सल्मान खान, अक्ष्यकुमार और रित्यक रॉशन से हैं दोस्तों पहले टाइगर श्रॉफ में ब वाला ने उनको बागी के लिए प्रोच किया, उनको लगा कि हाँ, शायद कुछ बात है इसमें जो शायद बागी को एक उच्छे लेवल तक पहुचा सकती है, तो शायद साज़त नाटगर वाला की वो बात सच निकली, क्योंकि बागी में ताइगर श्रॉफ ने श्रॉफ बागी के साथ एक बहुत अच्छी केमिस्टरी दिखाई थी, और अपने अक्शन सीनी अपने डांस की वज़े से बागी को बहुत उच्छा नाम बिलाया थी, इसलिए बागी टू, जी हाँ दोस्तों, बागी टू में भी ताइगर श्रॉफ ने जिशा पट्टानी के साथ इक दोनों की केमिस्टरी भी काफी अच्छी थी, दोनों ने मुवी में बहुत अच्छा काम किया था और स्टूरी भी बहुत अच्छी थी, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दू, उसमें टाइगर श्रॉफ ने एक आर्वे ओपिसर का रोल किया था, जो की एक बहुत अच अच्छा रूल था और शायर उनके अलावा वो रोल कोई और नहीं निभा सकता था क्योंकि बहुत अच्छे action scenes थे जिससे लोग पागल हो गएते टाइगर श्रॉक को देखने के लिए और लड़किया तो बस दिबानी हो गएती टाइगर श्रॉक के लिए तो दोस्तों अभी बात चल रही है साज़ित नाडगाडवाला कि वो अपनी फिल्म बागी का सीक्वल बनाना चाहते है जिहां दोस्तों वो बागी तीन पर जलकाम शुरू करना चाहते है जिसके लिए उन्हों ने अभी हाल ही में हमारी केदारनाथ से आई याक्प्रेस सारा अली खान को एप्रोच किया है तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि इस टाइम जानवी कपूर के बाद सारा अली खान बहुत जादा चर्चाओं में है क्योंकि उनके फिल्म केदारनाथ ने बहुत बावार्बर्ट हो रही है बहुत बड़ी बात हो दी है दोस्तों आपकी पहली मूवी ली तना जादा नाम कमा ले तो जब साजित नाटगार वाला ने उनको बागी 3 के लिए प्रोच किया उन्होंने बोला कि अभी मैं अपने फिल्म सिंबा पर फोकस करना चाहती हूँ इसके बाद ही मैं आगे किसी और प्रोजेक्ट को हाथ लगाऊगी तो दोस्तों अभी मैं आपको बता दू कि सारा अली खान ने बागी 3 के लिए हामी नहीं बली है पर मुझे लगता है कि वो हाँ मान जाएगी बागी 3 में काम करने के लिए तब तक आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आप तैके श्रॉट के साथ कौन सी आपरस को देखना चाहते हूँ या पिछली श्रद्धा कबूर या फिर 2018 वाली दिशाबटानी या फिर हमारी आख मार भी हुई सारा अली खान बागी 2 की धहमाकेदार सफलता के बाद अब मेकर्स बागी 3 की तयारी कर रहे हैं इससे पहले बागी 2 के टेलर रांच के दाउरान ही मेकर्स ने बागी 3 फिल्म की घोश्रा कर दी थी इस फिल्म में टाइगर्स राव भी बतौर लीड हीरो होंगे रिपोर्ट्स के मताबिक बागी 3 में टाइगर के लावा एक और बड़ा एक्टर भी होगा बागी 2 ने दो हफ्तों में ही 250 करोन से ज़्यादा की कमाई कर ली थी मीडिया खबरों की बात माने तो बागी 3 में टाइगर के साथ अक्षे कुमार बतौर दूसरे हीरो हो सकते रिपोर्ट्स के मताबिक मेकर्स के पास ऐसे स्क्रिप्ट है जिसे वो बागी 3 के लिए कंसीडर कर रहे हैं इस स्क्रिप्ट के अंसार टाइगर स्राप के साथ एक और फिट एक्टर की दरकार है फिल्म के तीसरे इंस्टाल्मेंट को मेकर्स हॉलिवूड लेबर पर ले जाना चाहते हैं ऐसे में फिल्म को ग्रैंट बनाने में कोई कमी नहीं छोड़ना चाहते हैं फिलहाल अक्षे अपनी 2019 में रिलीज होने वाली फिल्म केसरी की सूटिंग कर रहे हैं इसके लावा उनकी अगले फिल्म 15 अगस्त को रिलीज हो रही है जिसका नाम है गोल्ड बागी टू में टाइगर स्राप के जवर्दयस अक्षे कुमार काफी इंप्रेस्ट अक्षे ने सोसल मेडिया पर उनकी तुलना टोनी जा से कर डाली थी अक्षे कुमार ने लिखा था बॉलिवुड को टोनी जा मिल गया है टोनी जा जाने माने मार्सल आर्ट एक्टर है टाइगर ने अक्षे कुमार के ट्वीट का जवाब देते हुए लिखा आपकी तारी बहुत माने रखती है लेकिन हमारे पहले एक्षन हीरो आप हम जैसे लोगों को ऐसा आउसर देने के लिए धन्यबाद ऐसे में बागी थिरी में इन दो एक्षन हीरो के जोड़ी देखने लाइफ होगी ऐसे भी अफ़ा आ रही है कि इस फिल्म में रितिक रोसन भी हो सकते हैं फिल्म के मेकर्स दो स्क्रिट पर विचार कर रहे हैं एक स्क्रिट में जहां टाइगर और अक्षे एक साथ आ सकते हैं वहीं दूसरी स्क्रिट के मताबिक सिर्फ रितिक रोसन ही इसके थर्ड पार्ट का हिस्सा होंगे आपको बता दे कि टाइगर स्राप रितिक रोसन को अपना गुरू मानते हैं। टाइगर और रितिक रोसन जल्द ही एक एक्षन फिल्म में साफ काम करने जा रहे हैं। इसमें वाडी कपूर भी प्रमुख भूमिका में हैं। फिल्म के सूटिंग अगस्य सुरू होगी। ये टाइगर स्राप के आलोचकों को तो करारा जवाब दिया ही। इसके साथ ये भी साबित कर दिया कि इवा सितारे भी अच्छी फिल्म के साथ इतनी धमाकेदार ओपनिंग दे सकते हैं। और ये भी कि एक्षन फिल्मों का यूद अभी भी दीवाना है। वैसे बागी की सकस से इसके डारेटर अहमेद खान भी बेहत उसाहित हैं। हाला कि वो ये बात पहले भी कह चुके हैं कि बॉक्स ऑफिस पर फिल्म अच्छा करेगी। और आप वो बागी 3 की तयारी कर रहे हैं। अहमेद कहते हैं लोगों को बागी पसंद आई जिसलिए बागी 2 बनाई। इ लोगों में इस तरह की फ्रेंचाजी को लेकर क्रेज खत्म हो जाता है। लेकिन एहमद इससे सहमत नहीं है। उनका कहना है किसने कहा लोगों का क्रेज खत्म हो जाता है। गोलमाल के बाद उसके जितने भी पार्ट बने सभी पसंद किये गए। हेरा फेरी 2 पहले वाली से ज्यादा हिट रही एक स्टोरी फ्रेंचाजी की फिल्में भी हिट रही तन्नू बेर्स मन्नो रिटर्स सिंगाम दवांग हाउसपोल और धूम बेहिसाब फिल्में जिन्नोंने पहले पार्ट के तुल्ला में अच्छी कमाई की है ये एक तराका भ्रहम है और कुछ नहीं कर जैकलीन को अलोचनाएं भी छेलनी पड़ी लेकिन फिल्म के निर्देशक अहमद खान अब नेतरी के बचाओं में खड़े रहे उन्हों ने कहा कि हमने कभी आलोचनाओं को गम हीरता से नहीं लिया जैकलीन ने गाने के साथ पूरा नयाय किया है बात ही खत्म होती है निर्देशक अहमद खान का कहना है कि हमें पहले से पता था कि इस गाने के रिलीज होने पर माधुरी दिच्छित से इसकी तुल्ना होगी समस्या यही है कि हम इंडियर्स हमेशा दूसरों से तुल्ना करने लगते हैं लेकिन हमें यह समझने की ज़रूरत है कि रिमेक कभी ओरिजन नहीं हो सकता तभी यह रिमेक है तेजाब में माधुरी दिच्छित के एक दो तीन गाने को कुरियोगराप कर चुकी सरोज खान के भी इस रिमेक से खुस नहीं होने के सवाल पर वो कहते हैं मुझे नहीं पता कि यह खबरे कहां से आ रहे हैं सरोज खान को यह गाना बहुत पसंद आया है उन्हें गाने में जैकलीन का डांस अच्छा लगा इसके आगे क्या कहो वैसे फिल्म की सफलता को लेकर अस्वस्त अहमद खान टाइगर स्राप सरीखी नई पीड़ी के कलाका से खासे प्रभावित हैं वो कहते हैं एक समय था जब इंडिस्ट्री बच्चन और खान तिगडी तक सीमित थी लेकिन अब एक से बढ़कर एक प्रिद्वासाली लोग इंडिस्ट्री में आ रहे हैं डांस एक्षन कमेडी इन तीनों बिधाओं में हमारे पास एंगेस्टर कर दिया है मैं बॉलिवुड के एक्षन हीरो के साथ काम करने के लिए बेकरार हूँ तारीफ करना तो लाजबी बनता ही क्योंकि रितिक रोशन को टाइगर स्राप अपना गुरू मानते हैं बरण धौन ने भी टाइगर स्राप की बहुत तारीफ की है वैसे आज कर टाइग 3500 रुपए का मुंब्ई के खार बैस इलाके में रूस्तम जी पैरा मांट में तीन प्लेट बुक किये हैं इनमें से एक नवायी मंजिल पर है जो 1500 वर्ग फिक्ट में है बाकी दो प्लेट 200 मनजिल पर है जिनमें सेальную 1900 वर्ग फिक्ट पर है और डूसरा newest टाइगर स्राफ ने 1900 मंजिल पर बने फ्लैट के लिए करीब 7 करोन 1.70 रूपे खर्च किये 21 मंजिल पर 22 करोन 33 रूपे खर्च किये इसके साथ ही स्टांप ड्यूटी पर भी उन्होंने 1.55 रूपे खर्च किये कुर मिलागर टाइगर ने 31 करोन 5 रूपे का इन्वेस्टमेंट किया है टाइगर स्राफ अपनी इमेज एक अच्छे एक्षन स्टार की बना रहे है इवा दर्सक वा एक्षन के दिवाने उनकी फिल्मों को लेकर क्रेजी रहते हैं टाइगर को अपनी इमेज और बागी टू के एक्षन बेश फिल्म होने का ये परणाम मिला कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर अपने घंडे गारने में सफल रही वैसे बागी टू को वर्ड वाइट 4125 स्किन्स पर रिलीज किया गया था भारत में बागी टू को 35,000 ओवर सीज में 625 स्किन्स मिले 75 क्रोण में बनी बागी टू को 45 देशों में रिलीज किया गया था वैसे प्रोडूसर साजित नाटिया वाला के साथ टाइगर स्राप की ये तीसरी फिल्म है टाइगर स्राप ने अपने फिल्म हिरो पंथी के साथ ही ऐसास दिला दिया था कि डांस और एक्शन उनकी ताकत रहेंगे और बागी टू को देखने के बाद भी ऐसा महशूस हुआ था टाइगर स्राप ने बागी टू के लिए खास दोर पर हौंग कॉंग में मार्सल आर्ट सीखा था इसी वज़ा से बागी टू को साल की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म भी कहा जा रहा है हाला कि सबसे बड़ी के लिए तो अभी साल के अंता का युजार रहेगा लेकिन एक्शन जोरदार था अगी टू फिल्म में टाइगर स्राप जब भी स्कीन पर दिखें आप उनकी फिजिप की तारिक भी करेंगे सायद फिल्म को लेकर क्रेज की एक वज़ा ये भी थी यंग क्राउट इस कारण से इस फिल्म को देखने ज़्यादा थेटर में गई फिल्म एक और वज़ा से आकर्सित करती है वो है वन लाइनर्स डाइलाग टाइगर स्राप की पहली फिल्म से उनका यूस्पी रहा है कि वो अपनी फिलों में वन लाइनर्स डाइलाग जरूर बोलते है जो तेरा टॉर्चर है वो मेरा वार्म अप है यही वज़ा है कि एंगेश्टर को कुछ अच्छी लाइन्स आम जिन्दगी में सुनने को मिल जाती है वही सोशल मीडिया पर दिशा पटानी का भी क्रेश था वो इस फिल्म को चर्चा में लाने की एक वज़ा था स्क्रीन पर दिशा पटानी ने भी ठीक ठाक अभने किया टाइगर और दिशा के रियल कमिश्टरी भी अच्छी है और दिसा खुद इस बात को मान चुकी है कि टाइगर के साथ दोस्तिक वज़ा से उनसे रोमास करना आसान था हाला कि एक एक एक्षन फिल्म में हिरोईन को जितनी जगा मिलती है दिसा को भी उतने में ही बांदिया गया है बागी टू को सपोर्टिंग कास्ट के लिए भी जाना जाता है एक और रणदिर भुड़ा, मनोज बाचवी, दीपक डूबरियाल जैसे कलाकार बागी टू में नजर आते हैं वहीं प्रतीक बबबर का बतोर बिलेट इस फिल्म के साथ कमबै खुराद बागी टूरी की तूलना हॉलिवुड फिल्मों से इसलिए की जा रही है क्योंकि अभी बॉलिवुड में एक नई प्रमपरा शुरू हो गई है यदि बॉलिवुड की फिल्मों को देखे तो यहां के निर्देसक अपनी फिल्मों में एक्शन सीन डिजाइन करने के लिए हॉलिवुड के एक्शन डारेक्टर लिये जा रहे हैं अब बॉलिबुड हॉलिवड की तरज़ पर फिल्मों का निर्मार करना शुरू कर दिया है बाउगली ने इस बात की पुष्टी कर दी थी कि हमारे देश की फिल्में आप हॉलिवड की फिल्मों से पीछे नहीं है रजिनी कांद की 2.0 इस बात की गवाह इसमें Hollywood के technician बहुत सारे रखे गए और प्रभास के फिल्म सहो के लिए भी बाहर से technician को hire किया गया है इस बार बागी तरी कहानी में ऐसा बदलाव किया गया है कि फिल्म के आधी से ज़्यादा फिल्म की shooting विदेशों में होगी इस फिल्म के locations अभी pilot नहीं किये गए हैं टाइगर स्राप अपनी फिल्म को गाधी जैंती पर इसलिए release करने की योजना बना रहे हैं क्योंकि गाधी जैंती के कुछ द्धानतों को इस फिल्म में जढ़ा दी गई है और फिल्म एक सांती का संदेश देती हुई नजर आती है टाइगर स्राप के साथ अच्छे कुमार हो सकते हैं क्योंकि रितिक रोसन ने तो एक फिल्म टाइगर स्राप के साथ साइन कर ली है इस फिल्म की तुलना बाव वली से की जा रही है क्योंकि बाव वली की तरह इसको भब बनाया जा रहा है अभी से इस फिल्म को 500 क्रोनी फिल्म माना जा रहा है अप्ट के एक्षन स्टार टाइगर स्राफ ने अपने हिट फ्रेंचाइजी बागी के लिए पसीना बाना स्रोग कर दिया टाइगर स्राफ इन दिनों बागी थ्री के लिए एक्षन में हाँ साप कर रहे हैं टाइगर स्राफ को बॉली बुड में 5 साल हो चुके हैं और अब वे एक एक्षन स्टार के तौर पर अस्थापित हो चुके हैं इवाज सितारों में ऐसा बेरला ही कोई स्टार होगा जो उन्हें एक्षर में टकर दे सके टाइगर स्राप ने भले ही बागी थिरी के लिए ट्रेनिंग शुरू कर दी है लेकिन सूत्रों की माने तो निर्माता अभे भी फिल्म के अभनेतरी की भूंका के लिए एक नए चेहरे की तलास में पिछले दो पार्ट में सद्धा कपूर और दिशा पटानी नजर आ चुकी है टाइगर स्राप अपनी बेहत मुस्किल ट्रेनिंग में कई तरह के स्टन्ट सीख रहे हैं और प्रैटिस कर रहे हैं सूत्रों के अनुसार फिल्म के निर्माताओं की भारत और विदिसों से स्टन्ट बिसेशों गोव सहित बिसेश रियल्शनल सेसन करने की योजना है बागी टुई साल सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिलों में से है इसलिए तीसरे भाग से प्रसंसों की उमीद दूना बढ़ जाती है बागी तरी के प्रसिछण में यम 16, 84 और राकेट लांचर जैसे हतियारों का उपयोग सीखना सामिल है स्क्रिप लगभग तयार है एहमेद खान द्वारा निदेशित इस फिल्म में एक्षन और ड्रामे की भरमार होगी साथ ही टाइगर विविन आवतार में नजर आएंगे सुत्रों ने बताया कि ऐसा लग रहा है कि निर्माता साजिद नाडियाड वाला को फिल्म के लिए जानी मानी अभनेत्रियों द्वारा अप्रोच किया जा रहा है हाला कि निर्माताओं ने ये अभीत्ते नहीं किया है कि वे फिल्म के लिए किसी नए चेहरे का चैन करेंगे या फिर कोई जाना माना नाम फिल्म में टाइगर के अपोजित नजर आएगा देश भर में करवाचवत के तेवहार को जोर सोर से मनाया जा रहा है साधी सुदा महिलाओं के लिए ये तेवहार बेहत खास है कार्तिक मा के क्रिश पंच की चत्रूर्ती को सुब महुर्द पर करवाचवत मनाया जाता है जो इस बार 27 अप्टूबर को है इस दिन महिलाए पूरे दिन उपास रखती है और साम को पूजन करने के बाद चांद और पती में से देखने के बाद जल ग्रहन करती है वैसे बॉलिवुड में ऐसी कई फिल्मे हैं जिसमें करवाचवत को धूम धाम से मनाया गया है करवाचवत के मौके पर कुछ ऐसे गावनों का मैं जिक्र करने जा रहा हूँ जिसे लोग अक्सर गुनगुनाते हैं दिल वाले दुरहनिया ले जाएंगे में साल 1995 में आई बॉलिवुड की एवर गिन रोमांटिक फिल्म दिल वाले दुरहनिया ले जाएंगे में करवाचवत सिकंस तो आपको याद ही होगा फिल्म में दिखाये जाता है कि काजोल ये बृत अपने होने वाले पती परमी सेठी के लिए रखती है लेकिन असल में वो चोरी छिपे अपने प्रेमी शारुक खान के लिए नर्जला बृत रखती है काजोल इस ब्रत को रखने के दारान बेहोस होने का नाटक करती है उसी प्रेमी के हाथों पानी पीती है जिससे वो साधी करना चाहती है ब्रत की पूजा के बाद राज और सिम्रन दोनों एक दूसरे को बड़े प्यार से खाना खिलाते हैं बागवान में करवाचवत साल 2003 में आई बागवान का करवाचवत रोमांटिक से कहीं ज़्यादा दर्सों को इमोशनल कर देता है अमिताब बच्चन और हेमा मालने पर फिल्माए गई सिक्वेंस में दोनों एक दूसरे से दूर अलग अलग सहरों में ब्रत रखते हैं इस सीन में खुद अमिताब भी हेमा के लिए ब्रत रखते हैं और तब तक पानी नहीं पीते जब तक चांद नहीं निकल आता जब हेमा को पता चलता है कि अमिताब के पास खाने के लिए कुछ नहीं है तो वो अपनी भरी थालिप छोड़ चली जाती है हम दिल दे चुके सनम में करवा चौत 1999 में आई सलमान खान और एसोरिया राय के अधूरी प्रेम की कहानी में करवा चौत के ब्रत को बड़े दिल्चस्प अंदाज में दिखाया गया है अगर हम इस फिल्म में करवा चौत के ब्रत की बात करें तो संजे लीला भंसाली ने जिस खुबसूर्ती से चान छुपा बादल में गाने को फिल्माया है वो आज भी पूला नहीं जा सकता है इस गाने में सलमान चान से जल्दी नहीं निकलने को बोल रहे है ताकि उनकी प्रेमका उन्हें छोड़ कर ना चली जाए साल 2001 में आई मल्टी स्टारर फिल्म कभी कुसी कभी गम में करवाचोद को बड़े ही भब अंदाज में फिल्माया गया था इस सीन में तीन फिल्मी जोनिया ब्रत रखती है ब्रत के साथ साथ बोले चूडिया गाने में स्टार छूनते भी दिखते है इसक बिस्क में करवाचोद 2003 में रिलीज फिल्म इश्क बिस्क में अमिर्ता राव अपने प्यार साहिद कपूर के खातिर करवाचोद का ब्रत रखती बिना साधी किये और किसी को बिना बताए अमिर्ता यानि की पायल अपने प्यार साहिद यानि की राजीव के लिए नरजला ब्रत करती है सब की नजरों से बच कर साहिद उनका ब्रत तोडने उनके कमरे में आते हैं इस सेक्वेंस को बेहत खुबसूरती से परदे पर उतारा गया है अब हम बात करते हैं कि बागी टू की कहानी क्या है जब बात दिल और दिमाग के बीच फंसी हो तो हमेशा दिल की सुनो फिल्म बागी टू का नायक कैप्टन रडवेर प्रताफ सिंग उर्फ रौनी यानि कि टाइगर स्राब भी कुछ ऐसा ही करता है रौनी और नेहा नेहा यानि कि दिसा पटानी कालेज में साथ पड़ते हैं और एक दूसरी को प्यार करते हैं लेकिन नेहा के पिता रौनी को पसंद नहीं करते हैं रौनी और नेहा भाग कर साधी करने जाते हैं, लेकिन फिर कुछ ऐसा होता है कि नेहा और रौनी अलग हो जाते हैं, और नेहा की किसी और से साधी हो जाती है, वहीं रौनी आर्मी में कमंडो बन जाता है, चार साल बात नेहा रौनी से अपनी किनयप हुई बेटी के बारे मे मदद मागती है राणी को नेहा के देवर सनी यानि की प्रतीग बबर पर शक है लेकिन नेहा का पती शेखर यानि की दर्शन कुमार राणी को बताता है कि उनकी कोई बेटी थी ही नहीं इस तरह चीजे काफी उलज जाते हैं आखिर राणी इस मिस्ट्री को सुलजाने में काम भी रेस के घुड़े हैं फिल्म के निर्माताओं ने उसी वक्त बागी का श्रिक्वल अनौंस कर दिया था वहीं अब बागी 2 की रिलीज से पहले बागी 3 एनौंस हो गई है बागी 2 तेलगू फिल्म छडम की रिमेक है टाइगर स्राप के एक्षन का दर्शकों में कितना क इसकी गवाहिस सुबा सुबा का हाउसपुल सू दे रहा था देश भर में 3.5 हजार स्क्रीन पर रिलीज हुई बागी 2 ताइगर स्राप की सबसे बड़ी रिलीज है लाइफ कपल टाइगर और दिसा की जोड़ी आन स्क्रीन काफी जमी है खास कर उनकी परसनल कमेस्टी बे जाने के लिए मजबूर्त कर देते हैं वो वन मैन आर्मी की रोल के अंदाज में फपते हैं अपने एक टॉर्चर सीर में टाइगर पूरी तरह बिना कपड़ों के नजर आये हैं उन्होंने फिल्म के लिए खास तोर पर हांग कांग में मार्सल आर्की ट्रेनिंग ली है फि तीक बबर ने बिलन के रोल से बड़े परदे पर वापसी की है ये बात और है कि इस कहाने का असली रावन कोई और निकलता है डियाजी के रोल में मनोज बाजपई हमेशा की तरह जमे हैं वहीं यस्पी के रोल में ररदीप हुड़ा ने भी बढ़िया एक्टिंग की है द दो तीन पहले ही हिट हो चुका है हाला कि आप हैरत अंगेज एक्शन सीन वाले फिल्मों के शौकीन है तो टाइगर स्राप आपको कतई निरास नहीं करेंगे ताइगर स्राप के वन लाइनर डायलाग जो ये तेरा टॉर्चर है वो मेरा वार्म अफ है इस लाए में उसका क पूरी फोज के बरावर है कहो सुनी है एक सड़ा हुआ आम पूरी पेटी को बरबाद कर देता है फर्च कि जिए आमिर खान और अमताब बच्चन एक ही घर में रहने लगे हैं तो वो चाई की चुस्किया लेते हुए किस बारे में बात करने है जाहिर है उनके जिक्ण में आमिर के बेटे आजाद और अराध्या का नाम जरूर आएगा चुकि दोनों ही एक ही स्कूल में पढ़ते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि हमाचाना कैसी काल्पनिंग कहानी क्यों कह रहे हैं तो आपको बता दे कि इसके पीछे एक खास वज़ा है खुद आमिर खान ने कह है कि वो अमिताब बच्चन के घर में कुछ दिनों के लिए सिफ्ट होना चाहते हैं हाँ मगर ये सच है कि उन्होंने ये सारी बाते मजाक में कहिए हैं अमिताब के सोग केवी से में कौन बनेगा करोणपती में इस चाहत के पीछे का पूरा माजरा दरसल ये है कि आमिर खा हैं ऑन की उमिताब कि इस सोगी सूटिंग के दोरान अमिताब से कई सारे की और आमिताब ने उन्हें कूरी भी कि लेगिन आमिर में अब तक इसकी है नहींlocks दिती अपने दर्ब से आमिताब को क्या करने को कहा सोल मेंलों काने आमिर आमिर खाला कि फ 맛있어요 कर दारा दोराया तहं प्रशी सो के दौरान आमिर खान ने एक बात तेहें कि वो अमताब बच्चन के घर पर अपने फिल्म ठक साप की रिलीज से पहले जाने वाले हैं। इसकी वज़ा अजीबों गरीब है। आमिर खान ने कहा है कि उनकी फिल्म के रिलीज के पहले वो नर्मस रहते हैं। ऐसे में वो चाहते हैं कि अमताब के घर चले जाएं ताकि वहां जाकर वो खुद को सांध रख पाएं। और अमताब बच्चन के साथ भी वक्त बिता पाएं। हाली में ट्यूटर पर बववा सिंग नामक एकाउंट से एक पोश्ट को सेर किया गया है। जिसमें लिखा है कि मैं जो हूँ, मैं बववा सिंग हूँ जनाब इस बात का आप बेहा दिहाज किजिएगा। और जो नहीं करेंगे उनसे महबत कर करके मैं उन्हें मार डालूगा। तयार हो जाओ ट्यूटर वालो आ गये हैं बववा सिंग। तो सुना अपने बववा को, अपने आगबन से पहले आगाह कर दिया है। फिल्म जीरो में सारुक खान बववा सिंग का किरदार निवाते नजर आएंगे। फिल्म जीरो के निर्देशक आनंद यलराय ने एक मीडिया रिपोर्ट में इस बात की पुष्टी की है कि जीरो के टेलर को दो नॉमर को रिलीश करने का प्लान है। उस दिन सारुक खान का जनम दिन है। अब तक पीजर और इत के मौगे पर एक गाना रिलीश किया गया था। जिसमें सारुक और सलमान की जुगल बंदी हुई थी। सारुक खान इस्टारर और आनन्द यल्राय निर्देसित फिल्म जीरो इस साल 21 दिसम्बर को रिलीश होनी जा रही है। बागी थीरी में कौन खलनायक होगा ये अभी तक राज है। कभी अक्षे कुमार का नाम आता है तो कभी भी दुझामत था। अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि बागी थी का बिलन कौन होगा। फिर से नजर आएंगे। हाला कि जब नाडियाड वाला से बागी थी के अभी नेत्रे के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा बागी थी की पठकता पर अभी काम हो रहा है। और महीने भर के बीतर हमें इसका पता चल जाएगा और तब हम इसकी धोशना करेंगे। बागी टू ने पहले ही वीकेंड पर 70 करोड से ज्यादा कमाई कर ली है। पहले दिन 25 करोड की शांदार ओपनिंग के साथ इसने टाइगर श्रोफ के आलोचको को तो करारा जवाब दिया ही। इसके साथ ये भी साबित कर दिया कि युवा सितारे भी अच्छी फिल्म के साथ इतनी धमाकेदार ओपनिंग दे सकते हैं। और ये भी कि एक्शन फिल्मों का यूथ अभी दिवाना है। वैसे बागी की सकसेस से इसके डाइरेक्टर एहमद खान भी बेहद उत्साइज हैं। हाला कि वो ये बात पहले कह चुके थे कि बॉक्स ओफिस पर फिल्म अच्छा कलेक्शन करेगी और अब वो बागी 3 की तयारी भी कर रहे हैं। कहते हैं लोगो को बागी बेहत पसंद आई थी इसलिए बागी 2 बनाई। इसमें कोई शक नहीं कि ये फिल्म पहली फिल्म से बहतर है। पबलिक डिमांड पर ही अब मैं बागी 3 में लगने वाला हूँ। वैसे बागी 2 की सफलता को लेकर एहमद ने एक और कारण बताया। आमधारना है कि किसी भी फ्रेंचाइजी की पहली फिल्म के मुकाबले बाकी के पार्ट्स ज्यादा हिट नहीं होते। लोगो में इस तरह की फ्रेंचाइजी को लेकर क्रेस खत्म हो जाता है लेकिन एहमद इससे सहमत नहीं है। उनका कहना है किसने कहा कि लोगो का क्रेस खत्म हो जाता है। गोलमाल के बाद उसके जितने भी पार्ट्स बने सबी पसंद किये गए। हेरा फेरी टू पहले वाली से ज्यादा हिट रही, हेट स्टोरी फ्रेंचाइजी की फिल्में भी हिट रही हैं, तनु एड्स मनु रिटरंस, सिंग्हम, दबंग, हाउस फुल और धूम बे मिसाल फिल्में हैं, जिन्होंने पहले पार्ट्स की तुलना में अच्छी कमाई की ह पार्ट्स बनते ही इसलिए हैं क्योंकि वो हिट होते हैं, बागी हिट रही, तभी हमने बागी टू बनाई, और अब बागी थ्री की तयारी कर रहे हैं, ये बस एक तरह का भ्रम है, और कुछ नहीं, अगर बात करें बागी थ्री के विलन की, तो सुनने में आया है कि विद सोदा में आये फिल्म हीरो पंती के जरिये ही क्रिती और टाइगर ने साथ साथ फिल्म जगत में कदम रखा था, बागी थ्री का हिस्सा बनने के बारे में पूछे जाने पर क्रिती ने कहा, मैं वो इनसान नहीं हूँ, जिससे आपको ये सवाल पूछना चाहिए, लेकिन न साथ एक फिल्म के जरिये बॉलिवुड में कदम रखा था, कही ना कहीं इस बात की एक खास एहमियत है, मुझे टाइगर पर गर्व है, क्योंकि वो हर फिल्म के साथ एक नए लेवल को चू रहे हैं, तो दोस्तों अब बारी आती है कमेंट सेक्शन की, जो हमने हाउस फूल बनाएंगे, जिसमें उन्हें लगवग 5 साल लगेंगे, इसलिए अभी आमिर खान किसी और फिल्म के बारे में सोच भी नहीं रहे हैं, मैडी हसन पूछते हैं कि मार्वल और डीसी पर वीडियो क्यों नहीं बनाते हैं, तो दोस्त मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मार्व इन्फिनिटी वोर पर वीडियो अफलोड हो चुके हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, और हमारे कलीग अंकित पांडे इस पर एक और वीडियो जल्द ही लेकर आएंगे, अंसर गड़बडा पूछते हैं कि ABCD 3 कब आएगी, तो दोस्त अभी ABC ABCD 3 की डेट फाइनल नहीं हुई है, सिर्फ इस फिल्म की एनाउंस्मेंट हुई है, वेद प्रकास, चाकी रिजवान, रह्मान गौर, कृष्णा, मिकेश, मोहमद अजीजुल, योर एवरिडे लाइफ, इन सभी को हमारी वीडियो बहुत अच्छी लगी, आप सब हमारी व भाशा का प्रयोग करते हैं, उनसे मेरा निवेदन है कि अब्यूजिव लेंग्वेज का प्रयोग ना करें, क्योंकि हमारे वीडियो को आपके पैरेंट्स ये अलावा, और लोगों के पैरेंट्स भी देखते हैं, और आपकी सेल्फ रेस्पेक्ट नहीं है, तो आप ये अ ने कहा हम अभी 20 अप्रयल की सोच रहे हैं, लेकिन फिलाल देखे आगे क्या होता है, बता दे, बागी 3 पर काम शुरू हो चुका है, वहीं खास बात है कि 20 अप्रयल 2019 को ही धर्मा प्रोडेक्शन की मल्टी स्टारर फिल्म कलंग भी रिलीज होने वाली है, कोई शक नहीं कि यदि ये क्लैश होता है तो बॉक्स ओफिस पर धमाका हो जाएगा, टाइगर शुरॉफ की बागी 2 सुपर हिट रही है, और वहीं तीसरे पार्ट का बेस अबी से इंतिजार किया जा रहा है, निर्माता साजित नाडियाट वाला ने बागी 2 के ट्रेडर लांच के दोरान ह अपनी फ्रेंचाइजी बागी 3 की तीसरी फिल्म को लेकर घोशना कर दी थी, इस फिल्म का निर्देशन एहमत खान करेंगे, पिलाव फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है, साथ ही कास्टिंग भी सुरू हो चुकी है, रेपोर्ट की मानने तो इस फिल्म के लिए टाइगर स्राप का असली नाम क्या है, टाइगर स्राप क्यों कहते हैं कि उन्हें डांस नहीं आता है, टाइगर स्राप की कौर कौर ब्लॉक बास्टर फिल्में आने वाली है, आपका स्वागत करता हूँ बॉलिगराद के गलियारे में, बॉलिवुड अपने ता टाइगर स्राप अब 29 साल के हो गए बॉलिवूड आक्टर जैकी स्राप और आईसा स्राप के बेटे टाइगर ने कम उम्र में ही बॉलिवूड में अपनी पहचान बना ली टीन एजर्स के बीच टाइगर के लोग प्रेता देखते ही बनती हैं उनके डांस के स्टेप और फाइटिंग की स्किल्स बॉलिवूड के दिगजों को हैरान कर चुकी है टाइगर फिल्मों में भले ही मस्ती करते दिखाई देते हूं लेकिन असल जिंदगी में वो बिलकुल सांत रहना पसंद करते हैं पार्टियों में भी वो बिरले ही नजर आते हैं टाइगर स्राप का जन एसा कहा जाता है कि टाइगर आज की पीडी के ईवा के भीफ्रीत नातो शराप का सेवन करते है और ना ही सिग्रेट को हात लगाते हैं आला कि एक फिल्म शूट के लिए उन्हों ने सिग्रेट को मुं लगाया था लेकिन उन्होंने इसे प्रोफेशनल कमेंटमेंट का नाम टाइगर का असल नाम हेवंद सराप है। उनके करीबी बताते हैं कि बच्पन में वो बहुत काटते खरोचते थे। जिसकी वज़ा से फिल्मों में उनका नाम टाइगर रख दिया। टाइगर बॉलीबुड में रितिक रोसन को अपना गुरू मानते हैं। टाइगर के डांस की भी काफी तारीफ होती है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि टाइगर ने डांस की सुरुवात अपनी पहली फिल्म से ही की थी। एक शो के दौरान टाइगर ने बताया था कि मैंने डांस सीखने की सुरुवात अपनी पहली फिल्म से ही की थी। लेकिन लोगों को इस पर भरोसा नहीं होता। खोश ने पूछा कि आप लोगों को जमजाब डांसर लगते हैं। तो इस पर टाइगर ने बताया कि मैं अच्छा डांसर नहीं हूँ। बस कुरियोग्रा इसके बाद बागी, एफ फ्लाइंग जट, मुन्ना भाइकल और बागी टू रिलीज हो चुकी। आने वाली फिल्मों में इस्टूडेंट आप दा इयर टू है जो की 10 माई को रिलीज हो गी। फिल्म इंडिस्ट्री में टाइगर का नाम दिसा पतानी से चोड़ा जाता है दोनों को कई बार एक साथ देखा भी गया है। जिसा भी टाइगर की तरह फिटनेस फ्रीक हैं। दोनों की तस्वीरों से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो कितने फिटनेस फ्रीक हैं। टाइगर स्राप अपनी आने वाली फिल्मों के लिए बेहत गंभीरता से प्रैक् को भी एक वीडियो के जरिये दिखलाई। उन्होंने अपने आफिसियल इंस्टाग्राम एकाउंट पर वीडियो शेयर किया। जिसमें वो एक ट्रेनर से हाथा पाई करते हुए दिखाई दी। टाइगर स्राप के एक्शन फिल्मों में उनके क्लीन इस्टन्ड और लिखा, दुनिया भर के आर्ट्रिस संग काम करने वा सीखने की सांदार खुसी होती। मैं आपको बता दू टाइगर स्राप और रितिक रोशन जल्द ही एक साथ फिल्म में नजर आने वाले हैं। इसमें टाइगर और रितिक का चोरदार अंदाज देखने को मिलेगा। ट रैम्बो के आफिसियल रिमेग में भी लीड रोल में हैं। और टाइगर स्राप ने कहा है कि वो बागी 3 का टीजर बहुत जल्द ही लांच करने वाले हैं। कुछ लोगों का मानना है कि इस्टुटेंट आप दा येर 2 के साथ बागी 3 का टीजर भी लांच किया जाएगा। बॉलवीड में तो आया दिन कोई न कोई डेब्यू करता ही रहता है। लेगिन बहुत ऐसे कम स्टार्स हैं जो आते ही च्छा जाते हैं। उन्हीं लिस्ट में एक नाम जुडां 2012 में। बॉलवीड में आते ही कहता है क्या करो यार। सब को आती नहीं और मेरी जाती साजिर नाड याड वाला की हीरो पंती से डेब्यू किया और आते ही आते एक बाद एक दब और तोड हिट फिल्में दी बागे टू के सक्सेस के बाद इसके डारेक्टर ने इसके सीक्वल याने की पार्ट 3 की एनाॉसमेंट कर दी जहां इसके पहले पार्ट यान की 2016 में रिलीज हुआ सफल रहा और इसका अगला पार्ट बना 2018 में वो भी रिलीज हुआ जिसने 253 करोड का कलेक्शन किया 69 करोड में बने इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर 253 करोड की कमाई कर रिकॉर्ड बना दिया अब तीसरे पार्ट के भी हिट होने की उमीद की जा रही है टाइगर श्रॉफ ने जब से हिंदी सिनेमा में कदम रखाया तब से हर फिल्म में उन्होंने अपने स्टंट और डांस से लोगों को चौका दिया है और बागी 3 में सब कुछ हमें पहले से और भी ज्यादा एक्षरा देखने को मिलेगा जाहे वो श्टोरी हो या फिर एक्षन या फिर डांस बागी 3 एक एक्षन मुवी है फिल्मे लीड में है टाइगर शौफ और श्रद्धा कपूर श्रद्धा सबसे पहले टाइगर के साथ बागी में नजर आई उसके बाद दिशा ने उन्हें रिप्लेस किया लेकिन श्रद्धा के बार में सभी जानते हैं और एक बार फिर से डारेक्टर मजबूर हो गए श्रद्धा कपूर को लेने के लिए सुपरीट एक्षन फ्रंचाइज़ई बागी की तीसरी फिल्म में श्रद्था कपूर बतौर हीरोईन नजर आएंगी श्रद्धा कपूर बागी तरी में आने के बाद साजीन नाडियाड वाला कहते हैं श्रदा कपूर के आने से बागी की पूरी टीम बहुत खुश है बागी में टाइगर और श्रदा की जोड़ी को खूप पसंद किया गया था और मुझे इस बात पर पूरा भरोसा है कि इस फ्रंचाइजी के फैंस दोनों के साथ आने से काफी एकसाइटीड होंगे इसी बात पर श्रदाखपूर का कहना है कि फैंमली में वापसी आके मैं बहुत खुश हूँ यह साजीत सर के साथ मेरी तीसरी फिल्म है टाइगर संग दूसर यो और अहमद सर के साथ पहली फिल्म होगी मैंने फिल्म के स्क्रेट पड़ी है और कहानी बहुत ही शानदार है इस फिल्म के लिए टाइगर शौफ जमकर पसीन बहा रहे हैं क्योंकि इसमें धमा के दार एक्शन है और टाइगर ने ट्रेनिंग शुरू भी कर दी है ये सबी जानते हैं बागियो और बागी टू से भी बड़ा बजट और धमा के दार एक्शन सीन्स बागी ट्री में नजर आने वाले हैं इसमें कोई शक नहीं और जिसकी तैयारी एहमद खान ने अभी से शुरू कर दी है रिपोर्ट की माने तो इस फिल्म के लिए टैगर शॉफ सीरिया में जाकर ट्रेनिंग लेने वाले हैं फिल्म के कुछ हिसों की शुटिंग खाड़ी देशों में ही की जाएगी एहमद खान चाहते हैं कि बागी 3 के लिए टैगर भारी हतियारों के साथ ट्रेनिंग ली फिल्म के लिए रिसर्च के दौरान एहमद खान को ये जानकारी मिली कि सीरिया में काफी उंदा ट्रेनिंग कैम्स है लिहाजा नमबर वन में टाइगर सीरिय जाकर धूम सीरीज के बाद ये बॉलिवुट की अब तक की सबसे बड़ी एक्शन फ्रेंचाइजी में साबित होगी हाला कि अब इस बार में कोई खुलासा निवा कि अक्षे कुमार किस रोल में नजर आएंगे अब ऐसे अगर विलेन के रूप में सामने आते हैं तो अक्षे और टाइगर के फाइट सीन्स को देखना काफी दिल्चस्प होगा या अगर सपोर्टिंग रोल में आएंगे तो ये भी धमाकेदार होगा दोस्तों टाइगर श्रॉफ उन स्टार्स में से हैं जो आते ही छागे टाइगर श्रॉफ यूद के साथ साथ बच्चों का भी दिल जीत ले गए टाइगर ने बहुत कम फिल्में की लेकिन इनके बारे में आज हर कोई जानता है कुछ फिल्में देकर इन्हों ने बॉलिवुड में अपनी एक अलग आइडेंटिटी बना ली वो एक्शन और डांस में इतने माहिर हैं कि सबी को दिवाना बना देते हैं लेकिन ये कहान एक शुरू हुई थे फिल्म एंटर दड्राइगन बूसली की फिल्म से उस फिल्म ने टाइगर को इतना इंस्पायर किया कि टाइगर ने माशल आर्ट सीखनी का मन बना लिया टाइगर ने टाइकुंडो में पांच डिग्री बेल्ट हासल की जो कि एक बहुत बड़ी अचीवमेंट मानी चाती है अगर बात करें डांस की तो माइकल जैक्सन और बॉलिवुड के सूपर हीरो रितिक रोशन से काफ़ इंस्पायर है उनका ड्रीम था कि वो रितिक रोशन के साथ किसी फिल्म में काम करे और नजर आए उनका मानना है कि रितिक जैसा कोई भी नहीं है और ना ही हो सकता है वो मेरे आइडल है क्योंकि वो अच्छे एक्टर के साथ साथ अच्छे डांसर भी है उनके फिल्मों का कलेक्शन बहुत अलग है जिसकी वज़ा से बॉलिवुड में उनकी अलग आइडेंटिटी है और मैं उन्हीं की तरह बनना चाहता हूँ एक अलग आइडेंटिटी क्रियेट करना चाहता हूँ जब उनकी डेवियो फिल्म का ट्रिलर रिलीज हुआ तब लोगों ने उन्हें ट्रोल करना शुरू किया ट्रेलर से जादा लोगों ने टैगर के लुक के बारे में बात करना शुरू किया लोग उन्हें सोचल मीडिया पर काफी ट्रोल कर रहे थे जब इस बारे में बात हुई तो उन्होंने कहा कि उनकी सिंदिगी का सबसे बुरा समय था वो उन्हें ऐसा लग रहा था कि ओडियंस उन्हें असेप्ट नहीं करेगी और फिल्म फ्लॉप हो जाएगी लेकिन जब फिल्म रिलीज हुई तो फिल्म ने तीन दिन में 21 करोड के आखड़े को पार कर लिया ये एक नौन एक्टर और इस्टैबिश एक्टर के लिए बहुत बड़ी बात थी फिल्म ने ओवरॉल 50 करोड का कलेक्शन किया फिल्म सेक्सेस्फुल होने के बाद लोगों का परसेप्शन टाइगर के लिए बदल गया और आज उनकी फैन फॉल्विंग किसी स्टार्स से कम नहीं लेकिन शुरुवाती दिनों में टाइगर के उपर बड़ा प्रेशर था क्योंकि वो एक स्टार किर्ट थे टाइगर को उनके पापा यानि की जैकी शौफ से हमेशा कमपेर किया जाता था माना की दोनों के करियर की शुरुवात काफी अलग थी लेकिन फिर भी और ये बात खुड टाइगर ने कही थी कि मेरे काम को हमेशा मेरे पापा के साथ कमपेर किया जाता था इसलिए failure का डर उन्हें हमेशा बना रहता था और उसी चकर में उन्हें फिल्मों में और ज्यादा मेहनद करना पढ़ता था इनकी पहली फिल्म से ही इनने action hero माना जाता है the real action hero इसलिए उनकी दूसरी film बागी भी कामयाब रही टाइगर उन एक्टर्स में से हैं जो बॉडी डवल और स्टंट मैन का यूज नहीं करते बिलीव ही नहीं करते एक्शुल में उनका कहना है कि अगर सारे रिसके स्टंट लिहाजा नवंबर में टाइगर सीरिया जाकर हतियारों को चलाने की ट्रेनिंग लेने वाले थे जैसे की M16, 84 और रॉकेट लांचर साथी साथ शद्धा भी कलराई पट्टू की ट्रेनिंग ले रही है आपको बता दे कि शद्धा इंदिनों फिल्मेकर्स की पहली पसंद बने हुई है वो बागी 3 के अलाव वरुन के साथ स्ट्ट डांसर समेथ 5 बड़े बजट फिल्मों में नजर आने वाली है नजर डालते हैं उनकी आने वाली फिल्मों पर तो पहली फिल्म है बागी 3 श्रदा कपूर को बागी 3 के लिए फाइनल कर लिया गया है वो एक बाद फिर टाइगर शॉफ के साथ सिल्वर स्क्रीन पर नजर आएंगे श्रदा बागी का हिस्सा तो रह चुकी है इसके बाद बागी 2 में टाइगर की कधित गल्फरिंड ने एहम भूमी का निभाई थी अगली फिल्म है स्ट्रीट डांसर रैमो डिसुजा की इस फिल्म स्ट्रीट डांसर में भी श्रदा कपूर नजर आएंगे उनके अपोजिट वरुंदोहन होंगे बतादे की साल 2015 में रिलीज हुई ABCD2 की सेकस के बाद रैमो डिसुजा स्ट्रीट डांसर लेकर आ रहे हैं ये फिल्म आठ नौवंबर 2019 को रिलीज होगी उसके बाद है साहो बाहु बली जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म देने वाले एक्टर प्रभास साहो लेकर आ रहे हैं इस फिल्म के साथ श्रदा तेलगू सिनेमा में अपना सफर शूर करने जा रही है ये फिल्म 15 अगत 2019 को रिलीज होगी बता दे कि प्रभास और श्रदा पहली बार स्क्रिंग पर साथ नजर आएंगे छी छोरे